Hello everyone, स्वागत है आप लोगों का एक बार फिर से बेटा। आज की क्लास में क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम पढ़ने वाले हैं बेटा essential elements of valid contract. Last class में हमारा डिस्कशन हुआ था डेफिनेशंस के ऊपर। हमने अपने इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट को लेके जो उसका इंट्रोडक्शन वाला पार्ट था, साथ ही साथ में जो लीगल डेफिनेशंस थी, offer, acceptance, consideration, promisor, promisee, agreement, ये सारे पार्ट हमने पढ़ लिए थे। तो आज की क्लास में भी वही पैटर्न रहेगा जो हमारा पैटर्न चलता है। हम पहले अपना नोट्स लिखेंगे और बाकायदा साथ में हम उसकी रीडिंग भी करेंगे अपनी बुक वाले पार्ट को, फिर हम करेंगे क्वेश्चन वाले पार्ट, उससे कनेक्टेड पार्ट को लेके। लेकिन अभी आप जो सामने दिख रहे हैं, मैंने इनके नाम की हेडिंग आपके सामने मेंशन की ताकि हम इनको वन बाय वन पढ़ना चालू कर सकें। तो स्टार्ट करते हैं बेटा। आज वाली क्लास में हम पढ़ने वाले हैं एक बहुत ही प्यारा, बहुत ही important, I can use the word very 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 important, ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके प्यारे इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का। तो शुरुआत होती है यहां से बेटा कि वैलिड कॉन्ट्रैक्ट मतलब अगर एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट की असेंशियल एलिमेंट्स क्या हैं। तो बच्चों के मन में पहला प्रश्न तो ये बनता है, सर पहले ये तो बताओ वैलिड कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है, क्योंकि आपने हमें जो मीनिंग अभी तक बताया है वो आपने हमें डेफिनेशन के पार्ट में कॉन्ट्रैक्ट तो बता दिया। तो लो बेटा लो, मैं आपको एक कंसेप्ट देता हूं आज। एक्चुअली इस कंसेप्ट को मैं नाम देता हूं बेटी बहू कंसेप्ट। क्या बात कर रहे हो, सच्ची? हाँ, आपको याद करना नहीं पड़ेगा, याद अपने आप हो जाएगा। क्या बात कर, श्योरिटी से। और चेक भी करना कि क्या तुम्हारा पिछला पार्ट भी रिवाइज हो रहा है नहीं हो रहा, क्योंकि साथ साथ में वो भी रिवाइज होगा। तो वर्ड है अग्रीमेंट। अब अग्रीमेंट को एक्चुअली थोड़ा स्पीड में बताऊंगा। अग्रीमेंट को मैं नाम देता हूं बेटी। एग्जाम में नहीं आया लिखना है, समझ, याद करने के पॉइंट से मेमोराइजिंग टेक्निक बता रहा हूं साथ साथ में, ताकि हमारे पास में अपना पिछला पार्ट भी रिवाइज हो जाए और नेक्स्ट पार्ट भी कनेक्ट हो जाए। तो एग्रीमेंट को मैं नाम देता हूं बेटी। इसके बाद में कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्ट को मैं नाम देता हूं बहू। कॉन्ट्रैक्ट को हमने नाम दिया बहू, याद करने के पॉइंट से। और शादी को मैं नाम देता हूं एनफोर्सिएबल बाय लॉ। तो नाम क्या दिया? Enforceable by law. Law जिस चीज को एनफोर्स कर दे, ये तो हम मीनिंग पढ़ चुके हैं ना कि एनफोर्स का मतलब क्या होता है, जब लॉ किसी को परमिशन दे देता है। तो इसको मैंने लिखा कि ये है हमारी शादी।
अब एक बेसिक क्वेश्चन आपसे पूछता हूं, बताओ बेटी बहू कब बनती है? सोचो बेटी बहू कब बनती है? सर बच्चे बच्चे को पता है बेटी बहू बनती है जब उसकी शादी हो जाती है। तो मीनिंग क्या बना? एन अग्रीमेंट, क्या बोलूंगा? An agreement when enforceable by law is known as contract. बोलो याद करो, क्या यही सेम डेफिनेशन आप लोगों ने कॉन्ट्रैक्ट की सीखी है नहीं सीखी? सीखी सर। दूसरी बात, अच्छा बताना, अगर बेटी की शादी ना हो तो मतलब I can use the word, क्या लिखूंगा बताना, क्या लिखूंगा? या एनफोर्स का मतलब शादी, तो यहां क्या बन जाएगा? Not enforceable by law. जिसे लॉ परमिशन ना दे मतलब जिसकी शादी नहीं हुई हो, नॉट मतलब नहीं हुई। तो बताओ जिसकी शादी नहीं हुई तो उसे कॉन्ट्रैक्ट बोलोगे क्या? बताओ कि जिस अग्रीमेंट को एनफोर्स नहीं किया गया तो उसे क्या बोलते हैं? कॉन्ट्रैक्ट कहते हैं क्या? सोचो, नहीं बोलते सर। तो आपने क्या पढ़ा था? An agreement which is not enforceable by law is known as, क्या बोलते हो? याद आया? Void agreement. तो चेक करो, यही बेटी बहू कंसेप्ट में आपका पूरा डेफिनेशन वाला पार्ट कवर हो जाता है। लेकिन मुझे अभी जो मेनली बात करनी है वो बात करनी है आपकी कॉन्ट्रैक्ट वाले पार्ट के ऊपर कि कॉन्ट्रैक्ट वैलिड कॉन्ट्रैक्ट कब कहलाएगा। तो फिर तो सर आपने इसका भी कोई ना कोई नाम सोच रखा होगा, बेशक सोच रखा है। मैं अपने कॉन्ट्रैक्ट को बहू बोलता हूं और यहां पर वैलिड कॉन्ट्रैक्ट को याद करने के लिए हम इसको नाम देते हैं अच्छी बहू। तो वैलिड को मैं बोलता हूं अच्छी बहू। अब एक बात आप लोगों से पूछूंगा, जवाब देना, नॉर्मली जवाब देना, जो दिमाग जो मन में आए वो बताना, सोचना। अगर कॉन्ट्रैक्ट का मतलब बहू, तो अच्छी बहू किसे कहते हैं? सर अच्छी बहू उसे कहते हैं जिसमें वो अच्छी बहू के सारे संस्कार हों। मतलब अच्छी बहू का मतलब सर वो जिसमें अच्छी बहू के सारे संस्कार हो। दिख रहा है अभी आज एग्जाम में क्लास में चलने वाला है हमारे पास में। तो बताओ मुझे अच्छी बहू का मतलब क्या? जिसमें अच्छी बहू के सारे संस्कार। तो सारे संस्कारों को मैंने नाम दिया असेंशियल एलिमेंट्स। क्या नाम दिया? Essential elements. तो इनको नाम दे रहा हूं बेटा मैं क्या? संस्कार। तो एक बात पूछूंगा आप लोगों से, जवाब देना। ये तो हो गया पूरा बेटी बहू कब बनती है, बहू अच्छी बहू कब कहलाती है, और अच्छी बहू कहलाने का पर्पस क्या है? क्योंकि सिंपल सी बात, जब तक कॉन्ट्रैक्ट जब तक कॉन्ट्रैक्ट वैलिड कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनता तब तक उस कॉन्ट्रैक्ट से कभी भी लीगल ऑब्लिगेशन क्रिएट नहीं होती। तो एक चेन बन गई, नहीं बन गई? तो हमारी एक चेन बन गई बेटा यहां पर कि बेटी बहू बनेगी और बहू अच्छी बहू बनाना है तो अच्छी बहू ही है वो बहू जिसे क्या बोलेंगे, जिसमें वो सारे संस्कार होने चाहिए। तो हमारे टॉपिक का नाम बना वैलिड कॉन्ट्रैक्ट, मतलब अच्छी बहू। क्या बोलूं, याद करने के लिए कभी बोल मत देना किसी को जाके कि नहीं लॉ में लिखा अच्छी बहू, नहीं लिखा बेटा, मेमोराइजिंग टेक्निक है। तो बताओ एक क्वेश्चन बनता है यहां से मेरा कि वैलिड कॉन्ट्रैक्ट, अच्छा कॉन्ट्रैक्ट वैलिड कॉन्ट्रैक्ट कब कहलाएगा? तो आंसर आया सर जब वो सारे के सारे असेंशियल एलिमेंट्स, मतलब वो सारे संस्कार फुलफिल होंगे। तो my question is, <clears throat> अगर एक भी नहीं हुआ तो सोचो, बोले हमारी जी हमारी बेटी, हमारी जो बहू है ना बहुत अच्छी है, बट कभी कभी झगड़ा कर लेती है, कभी कभी रात को लेट लौटती है, है ना, पार्टी करके आती है। अब मुझे एक बात बताओ, क्या एक भी क्वालिटी नहीं हुई तो क्या उसे अच्छी बहू कहा जाएगा? बेसिक क्वेश्चन है, जवाब दो इसके बारे में। नहीं सर, क्या बात कर रहे हो, नहीं ना। तो सेम उसी तरीके से सोचो, एक कॉन्ट्रैक्ट वैलिड कॉन्ट्रैक्ट है, वो कब कहलाएगा? जब उसमें सारे संस्कार अवेलेबल होंगे, चाहे वो लॉफुल ऑफर लॉफुल एक्सेप्टेंस हो, चाहे वो intention to create legal relationship हो, चाहे लॉफुल कंसिडरेशन हो, इनको वन बाय वन सीखने वाले हैं हमारे पास, कैपेसिटी ऑफ पार्टीज हो, ये सारे के सारे पार्ट उसमें अवेलेबल होने चाहिए। तो अगर आप चाहते हो कि कॉन्ट्रैक्ट वैलिड कॉन्ट्रैक्ट बने और उस वैलिड कॉन्ट्रैक्ट को के अंदर पार्टीज के पास में लीगल रिलेशन क्रिएट करने की पावर आए, तो यहां पर सारे संस्कार अवेलेबल होने चाहिए। अब इन्हीं को वन बाय वन हम सीखने वाले हैं, जिन्हें हमने नाम दिया essential element. Let's begin with the part guys, और वन बाय वन हम अपने हर एक पार्ट को सीखेंगे। तो आइए बेटा नोट करना चालू करेंगे। आप हेडिंग बनाएंगे अपने पास में, आप हेडिंग बनाइए essential elements of valid contract और लिखिए अपना फर्स्ट पार्ट। तो फर्स्ट की हेडिंग बनाते हैं और लिखते हैं बेटा, लिखो लॉफुल ऑफर। फर्स्ट लिखो lawful offer and lawful acceptance, lawful offer and lawful acceptance. तो ये बन गया हमारा फर्स्ट पार्ट, जिसे हमने नाम दिया lawful offer and lawful acceptance. Sir एक बात पूछनी है, बोलो बोलो बोलो। सर एक बात बताओ, नितिन सर एक बात बताओ, पहला वर्ड हमने सीखा था ऑफर, हमें याद है। दूसरा हमने सीखा था एक्सेप्टेंस, हमें याद है। लेकिन क्या ये जो ऑफर एक्सेप्टेंस के साथ में हमने वर्ड लगाया लॉफुल, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब क्या है सर? तो सोचो बेटा, आप सुनना ध्यान से बात को। लॉ कहता है, मैं थोड़ी कह रहा हूं लॉ, हम हम तो बात ही लॉ की मानते हैं। लॉ कहता है मेरे भाई, क्या बोलता है? लॉ कहता है कि कोई भी, लॉ कहता है कि कोई भी ऑफर या कोई भी एक्सेप्टेंस लॉफुल तब कहलाएगा जब उस ऑफर या एक्सेप्टेंस के जितने भी लीगल रूल्स हैं, लॉ में लीगल रूल लिखे हुए इनके, तो जितने भी लीगल रूल्स हैं वो सारे फुलफिल होंगे। I am repeating again कि एक कॉन्ट्रैक्ट वैलिड कॉन्ट्रैक्ट तब कहलाएगा, let me show you, एक कॉन्ट्रैक्ट वैलिड कॉन्ट्रैक्ट तब कहलाएगा जब उसमें वो सारे संस्कार होंगे। तो पहली क्वालिटी क्या है? लॉफुल ऑफर लॉफुल एक्सेप्टेंस। तो फर्स्ट आया लॉफुल ऑफर या लॉफुल एक्सेप्टेंस, मतलब ऑफर या एक्सेप्टेंस का लॉफुल होना जरूरी है। तो फर्स्ट लाइन बनती है हमारे पास में, क्या लिखूंगा sir? The offer is said to be lawful, the offer is, लिखो नोट करो, is said to be lawful. एक ऑफर लॉफुल कब होगा? दूसरा सेम वर्ड यहां पर लिखता हूं, the acceptance is said to be lawful. Acceptance भी लॉफुल कब होगी? सेम लाइन लिखवा रहा हूं, is said to be lawful, note करो। तो ऑफर हो या एक्सेप्टेंस हो, वो लॉफुल कब होगी? तो सुनना क्या होती है, लिखो। जब क्या बोला, जब उस ऑफर के जितने भी लीगल रूल्स और एक्सेप्टेंस के जितने भी लीगल रूल्स हैं जो कि इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में लिखे हुए हैं, जब उन सबको फुलफिल किया जाएगा, उन सबको फुलफिल किया जाएगा। तो इसका मतलब अपकमिंग चैप्टर में आने वाला वो पार्ट, हाँ हमारे अपकमिंग चैप्टर में यही आने वाला कि ऑफर के लीगल रूल्स कौन से और एक्सेप्टेंस के लीगल रूल कौन से। तो लिखो बेटा, लॉफुल कब होगा? The offer side लिखो, when all the legal rules, all legal rules of offer, जब ऑफर के सारे लीगल रूल्स क्या होंगे, will be fulfil, will be fulfil. तो हमारा अपकमिंग चैप्टर जो आएगा उसके अंदर हम यही पढ़ने वाले हैं बेटा कि ऑफर तो मीनिंग क्लास में सीख चुके हैं, तो वो अगला वर्ड आएगा कि ऑफर का लॉफुल होना जरूरी है, इवन एक्सेप्टेंस का भी लॉफुल होना जरूरी है। तो लॉफुल नहीं होंगे तो क्या होगा सर? ऑल लॉफुल नहीं होगा तो क्या होगा? लॉफुल नहीं होगा तो कॉन्ट्रैक्ट भी वैलिड कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनेंगे, वैलिड कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनेगा। तो सर वॉइड बनेगा? नहीं बेटे, याद रखना हमारा टॉपिक ये चल रहा है कि कॉन्ट्रैक्ट वैलिड कब बनेगा। तो फर्स्ट कंडीशन आई कि पहला तो है लॉफुल ऑफर, लॉफुल एक्सेप्टेंस। अगर ऑफर ही लॉफुल नहीं है और एक्सेप्टेंस ही लॉफुल नहीं है तो कॉन्ट्रैक्ट भी लॉफुल नहीं बनेगा, that means valid नहीं बनेगा। कॉन्ट्रैक्ट वैलिड नहीं बनेगा तो उस कॉन्ट्रैक्ट से क्रिएट होने वाली ऑब्लिगेशन भी लीगल नहीं होगी। लीगल नहीं होंगी इसका मतलब होता है कि कल को मान लो किसी पार्टी ने कॉन्ट्रैक्ट तोड़ दिया कि मैं तो नहीं कर रहा पूरा, तो उस केस में उन पार्टीज के पास में लीगल एक्शन लेने का राइट नहीं होता। लीगल एक्शन का मतलब क्या बोला, केस फाइल नहीं कर सकते। समझ में चेन क्या है? चेन क्या है? कॉन्ट्रैक्ट वैलिड नहीं तो लीगल ऑब्लिगेशन नहीं, लीगल रिलेशन नहीं, लीगल रिलेशन नहीं तो पार्टीज के पास में केस डालने का राइट नहीं। इसीलिए जरूरी हो जाता है कि कॉन्ट्रैक्ट को वैलिड कॉन्ट्रैक्ट बनाया जाए, और उसकी फर्स्ट रिक्वायरमेंट है हमारे पास में बेटा लॉफुल ऑफर, लॉफुल एक्सेप्टेंस। बोलो समझ में आया? हाँ या ना? तो बात सिंपल है, इनके लीगल रूल्स फॉलो होंगे तो ही एक्सेप्टेंस या ऑफर लॉफुल कहलाएगा। This is the first essential requirement of valid contract. बोलो समझ में आई या नहीं आई? बताओ बताओ बताओ, क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। चलो आगे बढ़ सकता हूं? नहीं दिखा भी दो हमें, लो देख लो बेटा, let me show you. ये रहा हमारे सामने, साक्षात दर्शन करने देने के लिए आ गया हमारे पास में। The first one you can watch this बेटा, हम पढ़ रहे हैं essential elements of valid contract guys, have a look on the part. Essential element, ये बुक का पार्ट दिखा रहा हूं, ऑफ वैलिड कॉन्ट्रैक्ट। कॉन्ट्रैक्ट की एसेंशियल एलिमेंट कौन सी है जो हम लिखा अभी हमने। तो फर्स्ट बोला सेक्शन नंबर टेन डील करता है इसको, पहली बात तो ठीक है। अब पहला आता है हमारे पास कौन सा, कह रहा सर ये रहा lawful offer and lawful acceptance. तो वर्ड क्या लिखा पढ़ना, कह रहा sir There must be lawful offer, lawful acceptance. किस लिए? अगर आप चाहते हो कि एग्रीमेंट या कॉन्ट्रैक्ट क्या बने, वैलिड कॉन्ट्रैक्ट बने, तो कब होता है ऑफर एक्सेप्टेंस लॉफुल? जब उसके सारे के सारे वर्ड देखना, पढ़ना ध्यान से, वर्ड को बड़े ध्यान से पढ़ना, ऑल the rules, क्या बोला? ऑल the rules जो लिखे हुए हैं किसमें, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में, वो सारे फुलफिल होंगे तभी वो ऑफर या एक्सेप्टेंस लॉफुल कहलाएगा। और वो लॉफुल कहलाएगा तो उससे बनने वाला कॉन्ट्रैक्ट भी क्या बनेगा, वैलिड कॉन्ट्रैक्ट बनेगा। इससे क्लैरिटी निकल के आती है कि लीगल रूल्स का पढ़ना मैंडेटरी है। अगर लीगल रूल्स याद नहीं होंगे तो अगर एक भी रूल छूटा ऑफर का एक्सेप्टेंस का, तो आप उसे कभी जज ही नहीं कर पाएंगे कि सर वो आपके पास में लॉफुल है भी या नहीं है, और लॉफुल नहीं तो कॉन्ट्रैक्ट वैलिड बनी नहीं बनेगा ही नहीं। तो ये बन गया हमारा फर्स्ट पार्ट। आता हूं नेक्स्ट वाले पार्ट के ऊपर, the first one, next move to next part आते हैं। ये क्लियर हो गया। सेकंड लिखो बेटा, ये था हमारा फर्स्ट कंडीशन। नंबर टू आइए, नंबर टू लिखो कौन सा है, लिखो intention to create, intention to create legal relationship, intention to create legal relationship, number two. तो पहला तो क्लियर हो गया, सेकंड पे आते हैं। वर्ड है intention to create legal relationship. Sir intention बोलते हैं सोच को, लीगल रिलेशन का मतलब वही जो मैंने अभी बताया था आपको कि पार्टीज के पास में केस डालने का राइट है या नहीं। तो intention to create legal relationship लिखते हैं इसके बारे में, आओ नोट करते हैं। कह रहा सर सुनना, पहली बात लिखो अन अग्रीमेंट, चाहे अग्रीमेंट हो मतलब बेटी की बात, या फिर बन गया हो कॉन्ट्रैक्ट, एन अग्रीमेंट और contract is said to be या बिकम्स, क्या बोलूंगा, valid contract, becomes valid contract. एक कॉन्ट्रैक्ट या अग्रीमेंट वैलिड कॉन्ट्रैक्ट तब बनेगा, कब बनेगा लिखो, when when there is, line लिखो first point, when there is intention to create, when there is intention to create legal relationship between the parties, create legal, तो मेन वर्ड क्या है इसमें, legal relationship between the parties. Parties कौन है यहां पे बेटा बताना, पार्टीज कौन है? सर ऑब्वियस प्रोमिसर प्रोमिसी की बात कर रहे हो। हाँ, तो क्या बोला भैया, अगर आप चाहते हो कॉन्ट्रैक्ट वैलिड बने तो दूसरी बड़ी संस्कार, दूसरी बड़ी कंडीशन ये बन जाती है कि वहां पर पार्टीज के बीच में इंटेंशन होनी चाहिए लीगल रिलेशन क्रिएट करने के लिए। अगर लीगल रिलेशन क्रिएट करने की इंटेंशन नहीं है, सोच नहीं है, तो कॉन्ट्रैक्ट भी वैलिड नहीं बनेगा। तो एग्जांपल लिखवा देता हूं इसमें, right, two examples in it बेटा।
ताकि तुम्हें और क्लैरिटी आए। और प्लस में मैं इसमें पढ़ाऊंगा आपको एक केस स्टडी। ये केस लो हमारे पास में इसी के ऊपर है, ठीक है, जिसकी इमेज मैंने पहले ही बना दी, बाद में दिक्कत ना आए। राइटिंग में मत जाना बेटे, राइटिंग ऐसी है, है ना, ड्रॉइंग ऐसी है मेरी। आओ पढ़ते हैं। एग्जाम्पल नंबर वन लिखो और बताना सोच के, क्या इंटेंशन है लीगल रिलेशन क्रिएट करने की या नहीं है, बस ये बता देना, ठीक है। तो फर्स्ट लिखो नंबर वन, लिखो agreement to dine. Agreement to dine बोलते हैं डिनर को। Agreement to dine at friend's home. आपने अपने दोस्त को प्रॉमिस किया, अग्री किया था कि आप उसके घर पे डिनर करने जाओगे, किसी की बर्थडे पार्टी में जाओगे, किसी की शादी में जाओगे। तो एक बात बताना मुझे, शादियों का सीजन चल रहा है और उसके बाद में लोगों के घर पे इनविटेशन कार्ड आते हैं, सोचो आते हैं ना, देखे भी होंगे, हाँ लिखा था विद फैमिली आना, बोलते हैं हाँ जी पक्का आएंगे हम। तो उस सीजन के टाइम के अंदर आप सबको हाँ करते हो, हाँ सर हम आएंगे हम आएंगे। सोचो कभी ऐसा हो कि तुम किसी की शादी में ना पहुंच पाओ और तुम शादी में नहीं पहुंचे और उसने नेक्स्ट डे तुम्हारे नाम से बिल भेज दिया कि देखो जी आपकी फैमिली के दस लोगों के हिसाब से हमने दस प्लेटों का ऑर्डर दिया था, एक प्लेट दो हजार की थी, बीस हजार का बिल बनता है। आप शादी में नहीं आए, आपने कहा था आओगे, अग्री किया था आपने, तो बीस हजार रुपए दो वरना कोर्ट में मिलो। सोचो ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज दो वरना कोर्ट में मिलो। सोच के बताओ बेटा, सोच के बताओ, क्या कोई पर्सन तुम्हें केस, तुम पे केस फाइल कर सकता है इस बात के नाम का कि तुम उसकी शादी अटेंड करने नहीं गए थे? Is it so? क्या बात कर रहे हो सर, नहीं कर सकता। तो क्यों नहीं कर सकता? उसका रीजन क्या पता है? उसका रीजन बेटा यही है क्योंकि एक्चुअली लॉ कहता है कि भैया ऐसी कंडीशन में ऐसे कॉन्ट्रैक्ट या ऐसे अग्रीमेंट को कहते हैं सोशल अग्रीमेंट। क्या बोलते हैं? Social agreement. Birthday party, शादी के अंदर किसी वैसे पार्टी, तो ऐसे अग्रीमेंट को या ऐसे कॉन्ट्रैक्ट को सोशल अग्रीमेंट और कॉन्ट्रैक्ट कहा जाता है। और सोशल जो होता है ना, उसके अंदर कभी भी इंटेंशन नहीं होती लीगल रिलेशन क्रिएट करने की, लीगल रिलेशन क्रिएट करने की। This the reason हम क्या बोलेंगे भैया, इंटेंशन नहीं थी लीगल रिलेशन क्रिएट करने की, इसलिए वो कॉन्ट्रैक्ट भी वैलिड कॉन्ट्रैक्ट नहीं बना, और कॉन्ट्रैक्ट वैलिड नहीं बना इसीलिए पार्टी के पास राइट है ही नहीं लीगल एक्शन लेने की। That means to file a suit, case डालने की राइट नहीं था। S U I T suit is called case को बोलते हैं, केस डालने का राइट नहीं था। बट नंबर टू, मैं इसमें एक एग्जांपल और लिखता हूं, ठीक है, then find out कि इसमें क्या होगा। एग्जांपल नंबर टू लिखता हूं मैं, लिखो राम या Ramu agrees to buy, Ramu agrees to buy Nitin sir classes, मेरी बात ही कर लेता हूं, Nitin sir law classes for rupees, example मैं लिखता हूं सेवेंटी थाउजेंड, एग्जाम्पल रैंडम ऐसे लिख, अरे ऐसे ही लिख रहा हूं। तो रामू ने अग्री किया नितिन सर की क्लास खरीदने के लिए सेवेंटी थाउजेंड रुपीज के अंदर। Now please tell me, buying and selling of goods and services, buying and selling of goods and services, क्या इन इस वाले पार्ट में पार्टी के पास लीगल एक्शन आता है नहीं आता? आता है। इसीलिए तो जब हम सामान खरीदते बेचते हैं और उसमें अगर कोई डिफेक्ट निकल जाए, प्रॉब्लम आ जाए, हम क्या करते हैं, वापस ले ले अपना सामान भाई, नहीं लेगा तो केस डाल देंगे तेरे पे। तो वहां लोने राइट दिया है आपके पास बेटा। लोग कहता है कि पार्टीज की अगर लीगल रिलेशन क्रिएट करने की इंटेंशन हो, तो इंटेंशन अगर लीगल एक्शन लेने की है तो वहां पर कॉन्ट्रैक्ट भी वैलिड कॉन्ट्रैक्ट बनेगा। तो वैलिड कॉन्ट्रैक्ट की एक बहुत ही प्यारी एसेंशियल रिक्वायरमेंट क्या निकल के आई कि पार्टीज के पास में केस डालने का राइट होता है। और इसी वाले किसमें लिखवा रहा हूं, ये पॉइंट नंबर टू का पार्ट था, इसी में केस लो है, इसी बात को और डिटेल में समझाने के लिए। And the case is called Balfour versus Balfour. बड़ा ही शानदार केस है बेटा। केस का नाम है बेटा बेल्फर वर्सेस बेल्फर। तो मैंने ऐसे अपनी जो जो मुझे ड्राइंग तो नहीं आती लेकिन मैंने आप लोगों के लिए बना दिया। तो बताओ पहले मुझे बताओ यहां तक क्लियर है या नहीं है, बताओ पहले मुझे, क्या यहां तक समझ में आया नहीं आया? इतना पार्ट क्लियर है कि पहली requirement lawful offer lawful acceptance, दूसरी requirement intention to create legal relationship, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं एक रियल केस स्टडी। क्योंकि एक्चुअली आपके लॉ में जो भी केस लॉज लिखे हैं वो सारे के सारे रियल केसेस हैं बेटा। रियल मतलब इसलिए पढ़ने को मिलता है क्योंकि अकल को अगर जजमेंट पास करना हो कोर्ट को, तो आज भी कोर्ट इन्हीं केसेस को अपना बेस रेफरेंस बनाता है। Let's talk about बात करते हैं। कह रहा केस का नाम क्या है? Balfour versus Balfour. अब मैं शुरू कर रहा हूं, अब से केस स्टडी कैसे पढ़ना है, पैटर्न सुन लो। एन एस पी सी, ये कॉमन पैटर्न है आपके पास केस लॉ पढ़ने का। एंड this pattern, ये मैंने नहीं बनाया हुआ पैटर्न है, तो तुम्हारे लिए का पैटर्न है। तो इस पैटर्न के थ्रू आप किसी भी केस लॉ को पढ़ सकते हो। I am giving this pattern. तो एन एस पी सी, आज के बाद हमेशा इस पैटर्न को याद रखना कि शुरुआत में हमेशा आपको नेम चेक करना केस का, फिर स्टोरी याद रखनी है। प्लेंटिफ बोलते हैं, पढ़ के आए प्लेंटिफ किसको बोलते हैं बताओ बताओ बताओ, सोचो याद करो, किसे कहते हैं प्लेंटिफ? <clears throat> पढ़ के आए डेफिनेशंस याद है, जो पर्सन केस फाइल करता है, याद आ गया। दूसरा <coughs> सॉरी कोर्ट जजमेंट। तो कोर्ट जजमेंट क्या, पहले name, story, plaintiff, court judgment, ये चार चीजें, ये चार चीजें पढ़ते हैं। ये कहानी है बेटा मिस्टर बेल्फर की। कौन है ये? मिस्टर बेल्फर, और उनकी धर्मपत्नी कौन? मिसेस बेल्फर। अब मैं कहानी सुनाना स्टार्ट कर रहा हूं, केस लॉज के बेसिस के ऊपर एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो आपसे एम सी क्यू टाइप पूछ लेगा, कुछ नाम बना के दे देगा, पूछेगा बताओ कौन सा केस है। तो याद रखना आपको अपने पास में कि केस में हुआ क्या था, ठीक है। सुनते ध्यान से। तो कहानी है, ये कौन है, इनको मैं नाम दे रहा हूं मिस्टर बेल्फर।
मिस्टर बेल्फोर, इनका नाम है मिसेस बेल्फोर। सुनो, बड़ी प्यार की कहानी है बेटा, मिसेस बेल्फोर। तो ये कहानी है पति पत्नी की। इस कहानी में क्या है सुनना चालू करते हैं। अब मैं सुना रहा हूं स्टोरी, सुनना। ये लोग दोनों के दोनों, ये रियल स्टोरी है, एक केस ऑफ नाइनटीन नाइनटीन, उन्नीस सौ उन्नीस का केस है ये, ठीक है। मिस्टर एंड मिसेस बेल्फर दोनों सिलोन में रहा करते थे। आई मैं इसको शॉर्ट में लिखता हूं स्टोरी के बारे में। They lived in Ceylon, lived in Ceylon. सुनना जरूरी है, लिखना मैंडेटरी नहीं इस पार्ट को, क्योंकि बुक में दिया है मैंने, नोट्स के अंदर है अपने पास में। लिव्ड इन सिलोन, सिलोन क्या है बेटा? पहले श्रीलंका में एक जगह का नाम हुआ करता था, केस ऑफ नाइनटीन नाइनटीन, उस जगह को बोलता सिलोन बोलते थे। तो दोनों वहां रहते थे और मिस्टर बेल्फर एक कंपनी में काम किया करते थे। एक दिन क्या हुआ, सुनो कहानी, जजमेंट तुम बताओ कि कोर्ट ने क्या बोला होगा इस केस में, सुनना। एक दिन आ, मिस्टर सिलोन को बड़ी दिन से पत्नी बोल रही थी, मिसेस बेल्फर बोल रही थी, तुम कैसे पति हो, कहीं घुमाने लेके नहीं जाते, बताओ लोगों के पति ये करते हैं वो करते हैं, हवा में उड़ा लेते हैं, कुछ भी बोलते हैं। अब एग्जाम्पल के लिए उसने बोला कि तुम कहीं नहीं घुमा के लिए, तो उसने क्या हुआ, कुछ दिनों के बाद में मिस्टर बेल्फर को अपनी कंपनी की साइड से इंग्लैंड का एक ट्रिप ऑफर किया गया और उनको बोला गया कि आप इंग्लैंड की ट्रिप के ऊपर अपने साथ अपनी वाइफ को भी ले जा सकते हो। बेचारा खुश हुआ, बहुत खुश हुआ। वो घर पे आया, उसने बोला, ओ बीवी जी, धर्मपत्नी जी, सुनो बात, लो तुम्हारी भगवान ने सुन ली, ऊपर वाले ने तुम्हारी सुन ली, चलो तुम्हें घुमा के लेके आता हूं। कहाँ? बोले इंग्लैंड का ट्रिप है। तो ये बात सुनकर बीवी खुश हो गई। बीवी ने क्या हुआ, तैयार हो गई, तैयारी कर ली, पैकिंग हो गई अच्छे वाली। तो वो लोग चले गए इंग्लैंड घूमने के लिए। वहां पर अब हुआ क्या, ट्विस्ट सुनना। मिस्टर बेल्फर को वहां पर एक प्रॉब्लम हो गई and that is called severe arthritis. Severe बोलते हैं बेटा बहुत तेजी वाला, अर्थराइटिस। सीवियर अर्थराइटिस की प्रॉब्लम उसको हो गई, घुटनों का दर्द बोलते हैं। बहुत जोरों से उसे घुटनों में पेन होना स्टार्ट हो गया। और जब उसने डॉक्टर को दिखाया तो वहां के डॉक्टर ने, इंग्लैंड के डॉक्टर्स ने मिस्टर बेल्फर को कहा कि सर आपका ट्रैवल करना इस टाइम पर सही नहीं है, तो हम आपको मेडिकल ग्राउंड के ऊपर, मेडिकल ग्राउंड मतलब बेसिस के ऊपर इंग्लैंड में रहने की परमिशन दे सकते हैं, लेकिन आपको ही मिलेगी परमिशन, आपकी वाइफ को नहीं मिलेगी। अब बेचारे को पता रहा था क्या होने वाला साथ में उसके। बट क्या हुआ, मिस्टर बेल्फर घर पे आया, वहां पहुंचा अपने पास, वाइफ को पूरी कहानी सुनाई, तो वाइफ तो रोने लग गई भाई कि मैं तुम्हारे बिना कैसे जी सकती हूँ, रहूंगी कैसे, है ना। गाना भी गाया इसने। तो फिर तो हुआ क्या, ये बात सुनने के बाद अब उसके बाद मिस्टर बेल्फर ने एक उपाय निकाला और मिस्टर बेल्फर ने क्या किया, अपनी पत्नी को एक ऑफर दिया, एक अग्रीमेंट किया, बोलकर मुंह से बोल के अग्री किया कि मैं तुम्हें हर महीने इंग्लैंड से दो सौ पाउंड भेजा करूंगा मंथली बेसिस के ऊपर, बस तुम क्या करो, तुम बस चली जाओ, मैं बाद में आ जाऊंगा। इतनी सी बात थी, रोना बंद हो गया, रोना बंद हो गया, खुशी आ गई उस चेहरे पे, स्माइल हो गई, बोले हाँ ये अच्छी बात है, मैं खुश हूँ, इस मेरे अग्री करती हूँ इस बात को लेके। तो मिस्टर बेल्फर ने अपनी पत्नी से अग्री किया था कि वो वापस चली जाए और वो उसे हर महीने मंथली बेसिस पर दो सौ पाउंड भेजा करेगा। अग्री हो गया। अब क्या हुआ, कुछ दिनों तक मिस्टर सिलोन जो ये थी वापस आ गई, कुछ महीने तक मिस्टर बेल्फर पैसा भेजते रहे और भेजने के बाद कुछ दिनों के बाद में क्या हुआ, मिसिज मिस्टर बेल्फर को वहां मिल गई एक और कन्या, वहां पर एक कन्या और मिल गई इंग्लैंड में ही, और मिस रिमेंबर कन्या मिल गई और वहां पर मिस्टर बेल्फर <clears throat> ने अब पैसा भेजना बंद कर दिया। मिस्टर बेल्फर ने अपनी पत्नी को पैसा भेजना बंद कर दिया, कुछ महीने पैसा नहीं भेजा। और जब पता चला, जब फोर्स करने के लिए भाई तुम पैसा क्यों नहीं भेज रहे, तो वहां से रिप्लाई आया कि मुझे तुमसे डाइवोर्स चाहिए। किसने बोला? बेल्फर ने, कि मुझे तुमसे डाइवोर्स चाहिए। पत्नी बोली कोई बात नहीं, डाइवोर्स ले लो। कैसी पत्नी देखो, कह रही कोई बात नहीं, बोले बिना हाथ की लड़की बना रखी थी मैंने भी। पत्नी बोली डाइवोर्स ले लो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मेरे को जो तुमने कुछ महीने, एग्जाम्पल तुमने जो पैसे नहीं भेजे, जो तुमने पैसा नहीं भेजा, मिस किया पैसा, मुझे वो पैसा चाहिए, क्योंकि तुम्हारा मेरा अग्रीमेंट हुआ था, कॉन्ट्रैक्ट हुआ था, तुम मुझे पैसा भेजोगे। इस बात पे मिस्टर बेल्फर ने मना कर दिया और मना करने के बाद में मिसेस बेल्फर ने डाल दिया क्या क्या डाल दिया, केस डाल दिया। Missus Balfour filed a suit. That means my question, question examiner कैसे पूछते पता है? Who was the plaintiff in the case of Balfour versus Balfour? बताओ, ऐसे पूछता है इस केस को। Who was the plaintiff in the case of Mister Balfour versus Balfour? तो आंसर क्या है? Missus Balfour filed a suit against Mister Balfour. Missus Balfour ने केस फाइल कर दिया, फाइल्ड, ये सुनना या सुनते रहो कहानी को बेटा, इसमें लिखने की रिक्वायरमेंट नहीं है क्योंकि नोट्स में दिया है मैंने। फाइल्ड ए शूट, शूट बोलता है केस डालने को, केस डाल दिया। अब आंसर तुम लोग दो मुझे कि बात पूरी आगे बढ़ी, कोर्ट तक बात पहुंच गई, कोर्ट कचहरी में बात चली गई, घर का मैटर चला गया कोर्ट कचहरी के अंदर। और जब घर का मैटर कोर्ट कचहरी में पहुंच गया तो वहां पर वही बात है कि जिन्होंने तो प्रॉमिस किया था बेशक कर ले किसी और से शादी, मुझे कोई मतलब नहीं है, बट मेरे को जो प्रॉमिस उन्होंने किया था मुझे वो तो पैसा दिलवा दो, अपन को मतलब नहीं है, मैं भी कोई और ढूंढ लूंगी। अब सुनना क्या हुआ, जवाब दो बेटा कि कोर्ट ने जजमेंट पास किया, तो कोर्ट ने क्या जजमेंट पास किया? क्या कोर्ट ने मिसेस बेल्फर को पैसे दिलवाए?
या नहीं दिलवाए? मेरा क्वेश्चन ये है, क्या कोर्ट ने, सोचना, रिप्लाई करना सोच के वहां बैठ के, क्या कोर्ट ने मिसेस बेल्फर को पैसे दिलवाए या नहीं दिलवाए? सोचो, दिल पे हाथ रख के पूछो अपने आप से, दिलवाए नहीं दिलवाए, दिलवाए। क्या मिला जवाब? कुछ के मन में आ रहा होगा दिलवाए, कुछ कह रहे नहीं दिलवाए सर, है ना? तो आंसर सुनो, कोर्ट का जजमेंट क्या था, और जो कोर्ट ने कहा वही फाइनल था। तो आज आगे भी अगर सिमिलर केस मिला तो कोर्ट यही जजमेंट पास करेगा, ये भी सुन लो, बड़ी काम की बात। तो कोर्ट ने क्या किया, कोर्ट ने जजमेंट दिया इन the favour of, क्या लिखूं, in the favour of Mister Balfour. Sir अब जिन्होंने जवाब सोचा होगा कि भैया मिस्टर बेल्फर पैसा मिला होगा मिसेस बेल्फर को, तो वो तो सोच रहे हैं क्यों ऐसा कर दिया सर ने, क्योंकि मिस्टर बेल्फर को फेवर में केस दिया, that means बोला गया कि मिस्टर बेल्फर को कोई भी पैसा देने की रिक्वायरमेंट नहीं है मिसेस बेल्फर को, no money will be paid to Missus Balfour. अब माय प्रश्न, my my question is from you, जवाब तुम लोग दो मुझे, क्यों ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि केस था ये वाला, इंटेंशन इसमें पढ़ रहे थे हम लोग, ऐसा क्यों हुआ कि पैसा नहीं दिया? सोचो, मिला जवाब? मिला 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 मिल गया। क्या मिला कि सर लॉ कहता है कि कॉन्ट्रैक्ट वैलिड होगा कब? जब उस कॉन्ट्रैक्ट में intention to create legal relationship होगा। पार्टीज के बीच में लीगल रिलेशन क्रिएट करने की इंटेंशन ही नहीं होगी तो कॉन्ट्रैक्ट भी वैलिड कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनेगा। और कॉन्ट्रैक्ट वैलिड कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं बना तो यहां पर जो अग्रीमेंट हुआ था, पति ने पत्नी को बोल दिया, बताओ सोचे देखो, मैंने मैंने तुम्हारी मैडम को बोल दिया अरे खाना बड़ा अच्छा बना आज तो, मैं कल तुम्हें डायमंड का नेकलेस दिलाऊंगा। सोचो, मैडम खुश, भारी खुश। नेक्स्ट डे मैडम वेट कर रही है, है ना, सर आएंगे डायमंड नेकलेस लाएंगे, मैं नहीं लेके गया। अब बताओ तुम मैडम, तुम्हारी मैडम मुझ पे केस डालना चाहे, हाँ नितिन सर आप तो बड़े ऐसे बच्चों को लो पढ़ाते हो, बताओ केस डाल, डालूंगी तुम पे मैं तो। तो बताओ तुम्हारे नितिन सर के ऊपर अगर मैडम ने केस फाइल कर दिया तो क्या मैडम को डायमंड नेकलेस मिलेगा? सोचो ध्यान से, नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? तो आंसर क्या रहेगा? Because there was no intention to create legal relationship but in this case. इस केस में इंटेंशन है, उन्नीस सौ केस है, इस केस में लीगल रिलेशन नहीं क्रिएट करने की इंटेंशन नहीं थी, इसलिए यहां पर मिसेस बेल्फर को पैसा नहीं मिला। बोलो समझ में आया नहीं आया? इसी बात को, ये रही तुम्हारी बुक, वहां भी दिखा देता हूं, लीजिए बेटा, इसी बात को यहां भी देख लेते, समझ लेते हैं। तो क्या है कहानी में ट्विस्ट, देखो देखो देखो, ये रहा हमारा इंटेंशन टू क्रिएट लीगल। ये केस भी जो तुम्हें दिख रहा है, विजिबल दिखा देता हूं, एक सेकेंड। लो बेटे लो, साक्षात। एंड this point is, याद रखना ये प्रोविजन बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें बैक टू बैक क्वेश्चन पूछे गए हैं। हालांकि मैंने कहा था क्वेश्चन प्रैक्टिस कराऊंगा, इसके बाद कराऊंगा क्वेश्चन प्रैक्टिस आपको मैं। तो पॉइंट पे आता हूं, क्या बोला, जैसे खत्म होगा टॉपिक क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे इसके ऊपर हम। वर्ड पढ़ना, intention to create legal relationship. तो वर्ड क्या लिखा, both the party promisor promisee have an intention, must have, होनी चाहिए इंटेंशन, किस चीज को लेके कि भैया किस चीज को लेके, लीगल रिलेशन क्रिएट करने के लिए। अगर नहीं होगी रिलेशन क्रिएट करने की तो सिंपल सी बात, वहां पर कॉन्ट्रैक्ट वैलिड कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनेगा। तो सेम कहानी के लिए यहां पर नीचे केस स्टडी भी दी गई थी जो हमने अभी पढ़ी, जो आपके नोट्स में अवेलेबल मिलेगी आप लोगों को। क्या है केस स्टडी पढ़ना, बैल्फर वर्सेस बैल्फर का केस था, वही जो हमने पूरी कहानी सुनाई। You can read the briefing of this case study in your notes also. तो ये था बेटा real story. And the case was, क्या नाम क्या था, intention to create legal relationship, but लेकिन आपको इसका पूरा प्रोविजन याद रखना है। रिपीट कर लेते हैं, हम पढ़ रहे हैं essential element of valid contract, जिसमें मैंने पहले तो प्रोविजन कर लिए, कौन कौन से किए, लॉफुल ऑफर, लॉफुल एक्सेप्टेंस वाला केस, ठीक है। दूसरा हमने पढ़ा अपने पास में intention to create legal relation वाला पार्ट। इसी में हमने पढ़ी अपनी case study Balfour versus Balfour वाला पार्ट। अब हम बढ़ेंगे अपने पास आगे, which one is next, कौन सा हमारे पास में, ये दो हो गए, हाँ ये दो तो हो गए, एक तो ये हो गया, एक ये हो गया। तो next is lawful consideration. Sir ये वर्ड तो सुना सुना लग रहा है, हाँ बताओ यहां तक क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं है? बताओ मुझे पहले तो, बताओ बेटे बताओ, कोई डाउट संदेह है यहाँ पे? नहीं सर। तो नेक्स्ट पे आते हैं और नेक्स्ट हमारा है लॉफुल कंसीडरेशन। तो लॉफुल कंसीडरेशन, आओ लिखते हैं इस पार्ट को, फिर इसको भी समझेंगे। यस लिखो लॉफुल कंसीडरेशन। किसी कॉन्ट्रैक्ट को वैलिड बनाने के लिए वहां पर lawful offer, lawful acceptance, intention to create legal relationship के बाद आता नंबर किसका, आपके प्यारे से कंसिडरेशन वाले पार्ट का लॉफुल होने का। तो बात करते हैं कि कंसिडरेशन का लॉफुल होने का मतलब क्या है। तो पहली बात लिखते हैं, लिखो to make an agreement, to make an agreement a valid contract, एक अग्रीमेंट को एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट बनाने के लिए Valid contract, there must be lawful consideration. अगर हम चाहते हैं किसी अग्रीमेंट या किसी कॉन्ट्रैक्ट को, जब मैं कहता हूं ना अग्रीमेंट या किसी कॉन्ट्रैक्ट को, इसका मतलब ये होता है कि सर अगर अग्रीमेंट है तो पहले कॉन्ट्रैक्ट बनाओ और कॉन्ट्रैक्ट के बाद उसे वैलिड कॉन्ट्रैक्ट बनाओ। या डायरेक्टली बोला गया कॉन्ट्रैक्ट को आ, क्या बनाओ, वैलिड कॉन्ट्रैक्ट बनाओ। That simply means contract बन चुका है, अब उसे वैलिड कॉन्ट्रैक्ट बनाने की बातें कर रहे हैं। तो बात है हमारे पास में क्या करना पड़ेगा, वहां पर लॉफुल कंसिडरेशन होना चाहिए। वो कब होता है, अब सुन लो वही प्यारी बात जो हमने ऑफर एक्सेप्टेंस में की थी। क्या बात, सुनो सुनो सुनो। कह रहा sir consideration consideration is said to be lawful, is said to be lawful. Consideration lawful तब कहलाता है, कब कब कब, याद करो, जब इसके सारे रूल्स कंसिडरेशन को लेके जितने भी रूल्स, लीगल रूल्स लिखे हुए हैं हमारे इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में, जब वो सारे फुलफिल हो जाएंगे तो बोलेंगे भैया कंसिडरेशन भी लॉफुल है। तो क्या बोलेंगे, लॉफुल, क्या लिखूंगा, when all the legal rules, I can write the word, main word यहां पर है बेटा, यहीं छिपा है ये रहा, all the legal rules of consideration, consideration को लेके जितने भी सारे रूल्स हैं वो फुलफिल हो जाएंगे। जब वो पूरे हो जाएंगे तब होगा, क्या होगा, फुलफिल। जब वो सारे के सारे लीगल रूल्स फुलफिल होंगे, मतलब एक भी छोड़ा तो लॉफुल नहीं कहलाएगा। तो लॉफुल की कंडीशन यही है बेटे कि जब सारे रूल फुलफिल होंगे तभी कंसिडरेशन लॉफुल कहलाएगा और उसे बनने वाला कॉन्ट्रैक्ट क्या कहलाएगा, वैलिड कॉन्ट्रैक्ट कहलाएगा। इसी की बात को और आगे समझाने के लिए लिखते हैं इसमें कि जिस कंसिडरेशन की बात यहां की जा रही है उसके लिए लिख रहा हूं यहां पर नीचे। तो क्या बोला, वैसे मीनिंग क्या होता है, लिखो in Latin language, in Latin language consideration का मतलब होता है, कंसिडरेशन मींस, सर ये बात यहां लिखनी जरूरी है, हाँ याद रखने के लिए, consideration means quid pro quo, quid pro quo, ये बेटा लैटिन लैंग्वेज का वर्ड है, quid pro quo which means something in return. क्या बोला, समथिंग इन रिटर्न, मतलब सिंपल सी बात, लॉफुल होने की एक बड़ी एसेंशियल रिक्वायरमेंट क्या है, quid pro quo, which means, जिसका मतलब होता है समथिंग इन रिटर्न, कि बदले में कुछ तो आए, समथिंग इन रिटर्न। सर इसको समझा दो पहले हमें, समझाऊंगा बेटा, वही पहले काम करूंगा, अभी लिख लिया हम लोगों ने तो नोटिंग पार्ट हो गया। अब समझते हैं क्या बोलना चाह रहा है। बात सुनना, कह रहा सर टॉपिक है हमारा कॉन्ट्रैक्ट को वैलिड कॉन्ट्रैक्ट बनाना है, तो बनाएंगे। कैसे बनेगा? जब वहां पर एक एसेंशियल रिक्वायरमेंट और आएगी, कौन सी वाली की कंसिडरेशन का लॉफुल होना मैंडेटरी है। लॉफुल कब होगा? जब सारे के सारे लीगल रूल्स जो हम पढ़ेंगे कंसिडरेशन वाले चैप्टर के अंदर, वो सारे रूल्स फुलफिल होंगे, जिसमें से एक पार्ट यहां लिख दिया हमने जो कि सबसे बड़ा एसेंशियल रिक्वायरमेंट है। लेटिन लैंग्वेज के अंदर लिखा हुआ है कि कंसिडरेशन के बारे में, कंसिडरेशन का मतलब होता है quid pro quo, which means something in return. अब चेक करो, सुनना ध्यान से बात को, एक बात एग्जांपल दे रहा हूं, इससे कनेक्ट करना और कनेक्ट अपने आप हो जाएगा। सुनना, मैंने जब आप लोगों को ऑफर दिया था कि मैं आपको सर्विसेज दूंगा, नितिन सर आपको पढ़ाएंगे, तो आपने भी अपना एक प्रॉमिस किया था कि सर हाँ हम उसके बदले फी पेमेंट करेंगे। तो आपने फी पेमेंट किया और मैंने आपको सर्विस दी, तो क्या क्या ये एक तरफा हुआ? क्या आपने पैसा दिया मैंने सर्विस नहीं दी? नहीं सर, आपने अपनी साइड से अपना पैसा दिया और मैंने क्या किया, आपको service the. That means something in return. Law में कंसिडरेशन का बेसिक मीनिंग यही है, बदले में कुछ आ रहा है ना। One person receive something, second person give something, तो that is known as something in return. और यही बनती है आपकी किसकी कंसिडरेशन का लॉफुल होने की बड़ी रिक्वायरमेंट। अब एक प्रश्न पूछता हूं सर, मेन पॉइंट क्या था? मेन पॉइंट बेटा इस क्वेश्चन में छिपा हुआ है कि जब अगर मैं बोलूं कि एक भी रूल फॉलो नहीं हुआ तो तो बेटा कंसिडरेशन लॉफुल नहीं होगा। कंसिडरेशन लॉफुल नहीं होगा तो उससे बनने वाला कॉन्ट्रैक्ट भी वैलिड कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनेगा। तो इसका मतलब वैलिड कॉन्ट्रैक्ट बनाने की सबसे बड़ी रिक्वायरमेंट क्या है कि आपका कंसिडरेशन लॉफुल बनाओ। Is it clear? यही पार्ट हमारे पास में ये रहा बेटे, यही पार्ट हमारे पास में यहां देख लेते हैं इसको क्या कहना चाह रहा है, सुनना, बात करते हैं। लिखा हुआ है, you can watch this, देखो देखो देखो, ये रहा लॉफुल कंसिडरेशन की बात कर रहा है, इसका मतलब ये रहा हमारे पास में, कह रहा है कंसिडरेशन का लॉफुल होना जरूरी है। तो क्या मतलब है, पढ़ना। कह रहा है there must be lawful consideration between the parties, party मतलब promisor promisee, to make a valid contract. Contract को वैलिड बनाना है तो वहां पर आपका कंसिडरेशन लॉफुल होना चाहिए। क्या कह रहा है, here consideration means something in return. इसी को हमने लिखा बेटा क्विड प्रो क्यो, इसलिए मैंने भी लिखवाया क्विड प्रो क्यो, क्योंकि एग्जामिनर आपको instead of writing something in return, he or she can provide you the word quid pro quo. तो आपको यहीं से कंफर्म करना, अच्छा ये लॉफुल वाले वर्ड के लिए लिखा है एग्जैक्टली। तो आगे पढ़ना, कह रहा sir both the parties must go get something in return, बदले में कुछ मिलना चाहिए, और यही लेटिन लैंग्वेज में मतलब है क्विड प्रो क्यो। तो ये बन गया हमारे पास हमारा next point. Is it clear? याद रहेगा, समझ में आया? यहाँ पे देखो ध्यान से लिखा हुआ है, क्या ये क्लैरिटी मिली इस चीज को लेके हमारे पास में?
Lawful consideration. आगे आए, नेक्स्ट बढ़ते हैं। अब आता है हमारे पास नेक्स्ट नंबर, नेक्स्ट लिखते हैं हमारे पास में। क्लियर हो गया नहीं हो गया बताओ पहले तो मुझे, क्या ये समझ में आया नहीं आया, कोई डाउट इसमें? मीनिंग सिंपल है बेटा, कॉन्ट्रैक्ट को वैलिड कॉन्ट्रैक्ट बनाना है तो क्या करेंगे, कंसिडरेशन लॉफुल करो। वो कब बनेगा, जब सारे लीगल रूल फॉलो होंगे। तो सर लीगल रूल तो हमने लिखे ही नहीं, वो इसके चैप्टर में आएंगे, वो कंसिडरेशन वाले चैप्टर में सारे आएंगे। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पे आते हैं। The next one is, लिखो कैपेसिटी ऑफ पार्टी। ये सारे हम पढ़ रहे हैं essential requirement. The next is called capacity of parties. इसी वर्ड को, कैपेसिटी को कॉम्पिटेंसी भी कहते हैं। क्या बोलते हैं? Competency of parties. Party का मतलब तो क्लियर है, खाने पीने वाली पार्टी की बात नहीं कर रहे। पार्टी का मतलब तो क्लियर है सर, प्रोमिस है प्रोमिसी की बात कर रहे हो आप, सीधी सिंपल सी बात है ना। हाँ तो बात सुनना, कॉन्ट्रैक्ट को वैलिड कॉन्ट्रैक्ट बनाना है तो पार्टीज मतलब प्रोमिस प्रोमिसी कैपेबल होनी चाहिए। The word capacity means क्या बोलते हैं, legal ability. I can use the word, लिखता हूं इस वर्ड को, लिखते हैं it means, इसका मतलब क्या है, means the parties to a contract, note करो, लिखो मेरे साथ, the parties to the contract क्या होनी चाहिए, लिखो मस्ट बी लीगली कैपेबल। पहले लिख के समझाऊंगा फिर आपको, तुम बस लिख लो, समझा अपने आप दूंगा बेटा। Must be legally capable to enter into a contract, to enter into a contract. बोला भैया सिंपल सी बात, जो प्रोमिसर प्रोमिसी की आप बात सर कर रहे हो, वो दोनों की दोनों पार्टीज लीगली कैपेबल होनी चाहिए कॉन्ट्रैक्ट में एंट्री करने के लिए। और लॉ में the word enter means to make a contract, कि वो कॉन्ट्रैक्ट बनाने के लिए उनको अलाउ किया गया हो, क्योंकि लॉ सबको अलाउ नहीं करता। लॉ कहता है भैया देख लो, समझ लो कि कल को किसी के साथ कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो तो क्या लॉ ने उस पर्सन को अलाउ किया भी है नहीं किया, क्या लॉ ने उस पर्सन को लीगली अलाउ किया है या नहीं किया, ये चेक करना जरूरी है आप लोगों के लिए। तो वर्ड बोला तभी कॉन्ट्रैक्ट वैलिड बनेगा। अगर आपने मान लो ऐसे पर्सन को चूज कर लिया जिसे लॉ ने अलाउ ही नहीं किया था कॉन्ट्रैक्ट करने को लेके, मतलब वो लीगली कैपेबल था ही नहीं, तो उस केस में उस पर्सन के साथ किया गया कॉन्ट्रैक्ट भी वैलिड कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनेगा, वैलिड कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनेगा। अब बच्चे का मन में क्वेश्चन, नितिन सर एक बात बताओ, मतलब बोलो भैया सर ये लीगली कैपेबल तो आपने वर्ड याद करवा दिया, हमें याद हो भी गया, बट हमें ये तो बताओ ये लीगली कैपेबल वाला क्वेश्चन कहां चेक करेंगे, हमें क्या क्या चेक करना होता है कि कोई पर्सन लीगली कैपेबल है या नहीं है। तो उसी के बारे में लिखते हैं हमने नेक्स्ट पॉइंट, इसी के अंदर लिखते हैं। तो वर्ड आया, लिखो वांट ऑफ कैपेसिटी। ये जो कैपेसिटी वाला क्वेश्चन किससे पूछोगे, want of capacity arises from, want of capacity arises from, ये किनसे पूछा जाएगा या किसके ऊपर ध्यान दिया जाएगा कि कैपेबल है या नहीं। तो फर्स्ट लिखो बेटा माइनर। जब भी आप किसी माइनर के साथ कॉन्ट्रैक्ट करोगे तो आपको ये चेक करना है कि माइनर के साथ कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए उन्होंने मना किया है। He or she is not capable to enter into a contract. दूसरा वर्ड लिखता हूं idiocy, that means idiot. Movie देखिए ना थ्री इडियट, वहां पे इडियट का मतलब क्या होता है? इडियट का मतलब भी होता है, हाँ होता है, और लॉ ने इस वर्ड को डिफाइन किया बेटा, और यही वर्ड ऑल ओवर इंडिया चलता है। इडियट का मतलब होता है परमानेंट इलनेस ऑफ माइंड, जो जन्म से ही दिमागी रूप से जिसका दिमाग काम नहीं करता, दिमाग से पाए पाए इन शॉर्ट, उसे बोलता है इडियट। तीसरा लिखते हैं अनसाउंड माइंड। अनसाउंड माइंड मतलब, अनसाउंड का मतलब जो अपने डिसीजन नहीं ले सकता, वो इतनी मेंटल कंडीशन में नहीं है। ब्रैकेट में लिख देता हूं इसमें आगे मैं, for the sake of clarity लिख लो अपने पास में इनसेन, इनसेन मूर्ख व्यक्ति है कोई, रिमेंबर, या जिसका दिमाग काम नहीं करता, या इसी को बोलते हैं लुनेटिक। क्या बोल दूं? लुनेटिक। सर ये वर्ड आएंगे, आएंगे बेटा आएंगे। तो दो तीन कंडीशन मेनली एक और लिख देते हैं हमारे पास में, ताकि आगे पार्ट हमारा पूरा क्लियर है। ड्रंकर्ड, पियक्कड़ पर्सन, दारूबाज आदमी है ना, ड्रंकर्ड, पियक्कड़ पर्सन, शराब पी रखी है, शराब के नशे में रहता है। तो ये क्वेश्चन आपने हमेशा चेक करना है कि जिनसे कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो इनमें से कोई एक तो नहीं है वो। अगर इनमें से कोई पर्सन हुआ तो याद रखना उसको लॉ ने अलाउ नहीं किया। तो और क्लैरिटी के लिए अभी लिखते हैं इसमें आगे, तो क्या लिखते हैं इन लोगों को, क्या क्या बोला लिखना, in all such cases, in all such cases contract क्या होगा, will not be, will not be a valid contract. बेटे इन सारे केसेस के अंदर कॉन्ट्रैक्ट वैलिड कॉन्ट्रैक्ट नहीं कहलाएगा। तो ये तो हो गया नोटिंग वाला पार्ट। अब इसको समझ भी लेते हैं। लिख लिया आप लोगों ने, बताओ नोट किया? फर्स्ट लिखा मीनिंग क्या होता है, फिर लिखा कौन से वो लोग हैं जिनसे चेक करना है, और एक्चुअली जो क्वेश्चन आएगा वो इसी के ऊपर आएगा, बीच वाले पार्ट के ऊपर ही, कि बताओ भैया किन से कॉन्ट्रैक्ट करना अलाउड नहीं है, who is incompetent to enter into a contract. तो वर्ड आया कि पहले मीनिंग समझते हैं इसका, ठीक है। वर्ड आया कि बताओ भैया क्या कॉन्ट्रैक्ट वैलिड होने के लिए पार्टीज का कैपेबल, that means competent होना जरूरी है या नहीं? आंसर is yes है। दूसरा वर्ड आया मीनिंग क्या होता है, तो मतलब होता है बेटा लीगली कैपेबल, क्षमता की बात नहीं, ये नहीं कि मैं ये सामान उठा लूंगा बॉडी बिल्डर, नो, The law is not talking about your physical ability, your physical capability. Law बात कर रहा है किसकी? Legally capable, legal ability to enter into a contract. कि लॉ ने क्या आपको अलाउ किया है क्या, ये चेक करना है। तो वर्ड बोला लीगली कैपेबल, क्या करना है आपको? चेक करना है हमेशा कि जिससे कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो क्या वो व्यक्ति, क्या वो पर्सन माइनर तो नहीं है। क्योंकि माइनर, सर माइनर कौन होता है हमें तो पता है सर, पता है, बताना माइनर क्या होता है। पूछो पूछो पूछो, अपने आप से पूछो, क्या तुम माइनर हो? हाँ, हम में से कुछ है कुछ नहीं है। तो माइनर का मतलब क्या हुआ? पूछो अपने आप से पूछो। माइनर को आप सुना, दो वर्ड बोल रहा हूं मैं। जनरली सब लोग जानते हैं, हम जानते हो, तुम भी जानते हो। माइनर का मीनिंग लॉ में लोग दो, इंडिया में लोग एक ही जानते हैं मेनली, मैक्सिमम लोग, कि भैया अठारह साल है ना, अठारह साल की उम्र या अठारह साल से नीचे वाले, that means below the age of eighteen year is a minor. लेकिन क्या आप जानते हो इंडिया के अंदर एक और एक्ट है, दो एक्ट बोलूंगा। First act the Indian Majority Act eighteen seventy five, जो आप जानते हो उसके अकॉर्डिंग अठारह साल। दूसरा वर्ड है below the age of twenty one year. Sir इक्कीस साल तो शादी वाला बता रहे हो। नहीं बेटे मैं शादी थोड़ी करा रहा हूं, पीपी पीपी थोड़ी कर रहे हैं हमारे पास में। इक्कीस साल वाला केस इंडिया में दो कंडीशन है, याद रखना हमेशा हमेशा। जिन बच्चों के पेरेंट्स होते हैं ना, मम्मी पापा दोनों हैं या कोई भी एक है, उस केस के अंदर वो बच्चे अठारह साल की एज में मेजर बनते हैं, उससे नीचे वो माइनर रहते हैं। दूसरा केस होता है जिन बच्चों के पेरेंट्स नहीं होते, पुरानी बॉलीवुड पिक्चर ऐसी कुछ फिल्में बनी है इंडिया में, पता है, जहां पर एक बच्चा है जिसके पेरेंट्स बचपन में ही गुजर गए बेचारे के, अनफॉर्चुनेट हो गया उसके हाथ में, तो उस केस में वो बच्चा इक्कीस साल की एज में मेजर बनता है बेटा। तो आपको चेक करना है कि क्या वो पर्सन माइनर तो नहीं, क्योंकि माइनर के साथ कॉन्ट्रैक्ट करने के लॉ ने मना किया, पहली बात तो ये। दूसरा केस, क्या वो इडियट तो नहीं है? इडियट का मतलब होता है परमानेंट इलनेस ऑफ माइंड। क्या बोलते हैं, लॉ ने डिफाइन किया इसको, परमानेंट इलनेस ऑफ माइंड, दिमागी रूप से जन्म से ही, बाय बर्थ, बाय बर्थ, बन जन्म से ही है ना, जब पैदा हुआ था तब से बेचारे का दिमाग काम नहीं करता, तो ऐसे को बोलते हैं इडियट। दूसरा unsound mind, we can say insane या lunatic, this is called temporary illness of mind. एक साइड कौन है परमानेंट इलनेस, सेकंड कौन सी है टेम्पररी इलनेस। तो टेम्पररी इलनेस ऑफ माइंड कौन है? Unsound mind. कभी कभी दिमाग का सदमा लग गया, डिप्रेशन में चल रहा है, हैवी डिप्रेशन में चल रहा है, दवाइयां खा रहा है। अब ऐसे पर्सन को इंसेन कहा गया, ऐसे पर्सन को अनसाउंड माइंड कहा गया है। डिटेल मीनिंग इसका आगे आता है हमारे पास, पढ़ेंगे चैप्टर आएगा हमारे पास पूरा कैपेसिटी ऑफ पार्टीज के ऊपर। नेक्स्ट is called drunkard, पियक्कड़। कोई शराबी व्यक्ति है, नशे में है, उस वक्त उसे कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो, तो लो ने कहा भैया ये सारे के सारे लोगों को, लोग कहता है भैया मैं तो इनको मानता हूं इनकॉम्पिटेंट, ये अलाउड नहीं है। इनसे किया गया कॉन्ट्रैक्ट को मैं वैलिड कॉन्ट्रैक्ट नहीं मानूंगा, नहीं मानूंगा। तो इसलिए हमेशा चेक करना है कि जिनसे कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो क्या वो लोग इनकैपेबल तो नहीं है, क्योंकि reason is to make a valid contract there must be capacity of parties, capability होनी चाहिए हमारे पास। बोलो क्लियर हुआ, समझ में आया? And this is your capacity of parties. आगे बढ़ू, बताओ इसमें कोई डाउट है तो पूछो मुझसे। One two three. Mainly जो एग्जाम में क्वेश्चन बनता है बनता है बेटा इसके ऊपर, किसके ऊपर? इस वाले पार्ट के ऊपर। आपसे पूछ सकता है, वो पूछ लेगा, बताओ इनकैपेसिटी में कौन कौन से लोग आ रहे हैं, मेनली वो ये वाले लोग हैं। समझ में आया? आगे बढ़े, नेक्स्ट पे आते हैं। The next one is, next लिखो बेटा। अब आया नंबर किसका? Free consent. Sir ये तो सारे वही वर्ड हैं। हाँ, हमने ना, हम में से किसी बच्चे ने अगर चेक किया इंडेक्स का पार्ट, तो इंडेक्स जब चेक करोगे अपने सिलेबस का तो वहां पर आपको आपके इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में, सुन लो, सुनो सुनो यहाँ पे आओ, आपके ना इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में आपके पास में चैप्टर्स के नाम है और वही के वही पार्ट हम पढ़ रहे हैं अपने पास में किसके, असेंशियल एलिमेंट के अंदर। तो बात करते हैं, नेक्स्ट आया what is the meaning of sir free consent. Free मतलब मुफ्त है क्या है बताना, सोचो। अब फ्री का मतलब देखता मुफ्त है, मुफ्त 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 मुफ्त, मुफ्त नहीं है। यहां पर कंसेंट मतलब सहमति, ये वर्ड पहले भी आया था, the word assent, A double S E N T, सहमति को बोलते हैं, याद है? तो कंसेंट का मतलब भी सहमति होता है। तो बोला लॉ कहता है कि अगर कॉन्ट्रैक्ट को, सुनना बड़े प्यार सुनना, अगर कॉन्ट्रैक्ट को वैलिड कॉन्ट्रैक्ट बनाना है तो पार्टीज की सहमति फ्री होनी चाहिए। तो जैसे बच्चे को बोला गया, नितिन सर एक बात बताना, ये फ्री का मतलब क्या है? बेटा फ्री का मतलब है कि उसी के साथ जोर जबरदस्ती ना की गई हो, डराया धमकाया ना गया हो, किसी प्रेशर में ना हो, उसके साथ फ्रॉड ना किया गया हो, उसके मिसरिप्रेजेंटेशन ना की गई हो, उसे मिस्टेक के थ्रू नहीं किया गया कॉन्ट्रैक्ट। तो लॉ में ना पांच केसेस दिए, पांच, यस, यही पांच केस बनेंगे किसका पार्ट? फ्री कंसेंट का पार्ट बनते हैं। कि अगर मान लीजिए इन पांचों को यूज करके, इनके नाम बढ़ाऊंगा, coercion, undue influence, fraud, misrepresentation, mistake, पांच केसेस हैं। अगर इनको यूज करके कॉन्ट्रैक्ट किया गया ना तो पार्टी का कंसेंट फ्री माना नहीं जाता। तो लिखते हैं, आओ बात करते हैं, लिखो नेक्स्ट is, sir book भी, इसके बाद बुक दिखाता हूं, ठीक है, दोबारा से। ओके, पहला वर्ड तो लिखो टू मेक एन अग्रीमेंट, वही line, common line, to make an agreement, एक अग्रीमेंट को या एक कॉन्ट्रैक्ट को, ए वैलिड कॉन्ट्रैक्ट, उसे अगर आप चाहते हो वैलिड कॉन्ट्रैक्ट बनाना तो क्या होना चाहिए? लिखो the consent of the parties, the consent मतलब सहमति, the consent मतलब सहमति ऑफ the parties, party मतलब वही बेटा, हर जगह पूरे पार्ट में ही चलेगा, of the parties should be free, Should be free. Assume करो एग्जामिनर ने क्वेश्चन दे दिया जहां पर लग रहा है कि किसी पर्सन से कॉन्ट्रैक्ट किया गया लेकिन उसके कंसेंट नहीं था, वो सहमत नहीं था, जोर जबरदस्ती से गन पॉइंट के ऊपर, नाइफ पॉइंट पर डरा धमका के बेचारे से कॉन्ट्रैक्ट कर लिया तुम लोगों ने या किसी ने कर लिया, तो क्या बोलोगे, क्या बोलोगे? सहमति फ्री थी? नहीं थी, नहीं थी। तो वही लोग कहता है भैया कंसेंट फ्री का मतलब क्या होता है, आप पढ़ो ध्यान से, यहां पर भी नहीं, अब आएगा इसका मेन मीनिंग। तो पहली बात तो अग्रीमेंट को वैलिड कॉन्ट्रैक्ट बनाना है तो सहमति, कंसेंट क्या होना चाहिए? फ्री होना चाहिए। तो फ्री के लिए लोगों ने क्लियरली मेंशन किया फ्री का मतलब क्या होता है। लिखो लिखो the consent of the parties, not करो इस बात को, the consent of the parties, parties का कंसेंट should be free, वो तब कहलाएगा should be free कब लिखो, when it is not caused by, when it is not caused by, caused by मतलब affected by, caused by बोलूं या बोलूं I can use the word affected by। अगर उनका कंसेंट लेते समय वो कंसेंट अगेन एलिमेंट में आया, कौन से, not caused by लिखा मैंने, नहीं होना चाहिए, कौन से, फर्स्ट लिखो बेटा, number one is called coercion, C O E R C I O N, coercion. Number two लिखो undue influence, undue influence. Number three लिखो fraud, number three is fraud. Number four लिखो misrepresentation, number four is misrepresent. Sir लिख लो, समझा देता हूं अभी, लिख रहे हैं सर, लिख रहे हैं हम। हाँ, तो पहला क्या लिखा बेटा हमने, क्या लिखा? कोएर्सन। दूसरा लिखा अनड्यू इन्फ्लुएंस, तीसरा लिखा फ्रॉड, फोर्थ लिखा मिसरिप्रेजेंटेशन, फिफ्थ लिख रहा हूं मिस्टेक। ये पांच केसेस हैं बेटे, ये पांच केसेस हैं। अगर इन पांचों के थ्रू किसी की सहमति ली गई है, आप कॉन्ट्रैक्ट करने जा रहे थे और आपने इन पांचों में से अगर किसी को भी यूज किया या आपके साथ किसी ने यूज किया, होता है ना काफी बार ऐसा, लोग करते हैं डरा धमका के करते हैं, प्रेशर करवा लेते हैं, जैसे रिलीजियस गुरु एंड चेला, फादर एंड सन और डॉटर, रिमेंबर वो केसेस है नहीं है, है ना, doctor patient, lawyer and client, डरा देते हैं। तो अगर ऐसे चीजों को यूज करके कॉन्ट्रैक्ट किया गया, सहमति ली गई, तो लॉ कहता है मेरे लाल, क्या बोलता है कि उस पर्सन का कंसेंट फ्री नहीं कहलाया जाएगा। और हम क्या पढ़ रहे हैं, अगर आप चाहते हो वैलिड कॉन्ट्रैक्ट बनाना तो कंसेंट फ्री होना जरूरी है। तो इससे क्लैरिटी क्या निकल के आई, पहला वर्ड, ये पांच केस याद रहेंगे, अभी इनका चैप्टर अलग से आएगा फ्री कंसेंट, पर ये नाम सुन लो, इनके बारे में जान लो हल्का सा, ठीक है, ओके। अब सुनो, पहला वर्ड पहला वर्ड क्या निकला बेटा, कह रहा सर अग्रीमेंट को कॉन्ट्रैक्ट बनाना है वैलिड वाला तो कंसेंट फ्री होना चाहिए। फ्री कब होता है? कंसेंट को फ्री तब कहा जाएगा जब उसका कंसेंट, पार्टी का कंसेंट क्या हो, इन पांचों में से किसी से अफेक्टेड ना हो। कोएर्शन का मतलब होता है डरा धमका के, अनड्यू इन्फ्लुएंस बोलते हैं प्रेशराइज करके, फ्रॉड बोलते हैं धोखा देना। धोखा देना is not only धोखा देना, इंटेंशनली धोखा देना। किसी आपने किसी पर्सन ने सोच समझ के धोखा दिया, मतलब उसकी इंटेंशन थी कि मैं इसको धोखा दूंगा, है ना, तो उसको बोलते हैं फ्रॉड का part. Next is called misrepresentation. Confident थे फिर भी आपने गलती कर दी, रिमेंबर। उसके बाद मिस्टेक का पार्ट, गलती हो गई, लेकिन इनका प्रैक्टिकल लीगल मीनिंग आप सीखोगे अपने फ्री कंसेंट वाले चैप्टर के अंदर। तो यहां याद रखना अपने पास में कि कॉन्ट्रैक्ट को वैलिड बनाना है तो पार्टी का कंसेंट भी चेक किया जाएगा बाद में कि, कि जिससे कॉन्ट्रैक्ट किया था क्या उसकी सहमति फ्री थी या वह अफेक्टेड था इन पांचों में से किसी से, तो उसको बोलते हैं बेटा किसको, फ्री कंसेंट। और ये रहा आपका बुकिश लैंग्वेज वाला part. Let me show you, दिखा देता हूं। वर्ड है हमारे पास बेटा, देखो देखो देखो, ये रहा हमारे पास में कैपेसिटी ऑफ पार्टीज वाला पार्ट, या कैपेसिटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट बोल सकता हूं। दूसरा free consent. Let me show you, देखो पहला नंबर वन, यही तो है बेटा, हम क्लास में सर पढ़ते रहेंगे अपने पास, मैंने बोला है आपको ऐसे पढ़ाऊंगा। तो वर्ड आया बेटा capacity of contract, capacity of parties या कॉम्पिटेंसी ऑफ पार्टीज, लिख लिया हम लोगों ने, नोट भी हो चुका है। अब समझते हैं इस पार्ट को। तो वर्ड समझना क्या बोल रहा है, कह रहा है sir in a contract both the parties, that offeror और एक्सेप्टर या promisor promisee must be legally capable, capable only नहीं, legally capable to enter, मतलब to make a contract, otherwise such contract can not be a valid contract. Otherwise contract valid contract निकल आएगा। रिमेंबर क्लियरली बोला गया सेक्शन इलेवन के अंदर कि भैया पार्टी अगर है तो उसका मेजर होना जरूरी है, अठारह साल और इक्कीस साल की एज दो। तो अठारह साल as per Indian Majority Act eighteen seventy five और इक्कीस साल कब, गार्जियन वार्ड्स एक्ट एटीन नाइंटी। आगे लिखवाऊंगा बाकायदा, एक्ट के नाम लिखवाऊंगा कौन कौन से एक्ट है अपने पास। नेक्स्ट is sound mind का होना चाहिए। दूसरा डिस्क्वालीफाई नहीं किया गया हो, मतलब या एग्जांपल ऐसा पर्सन ना हो जिसको लोन ने मना कर रखा कॉन्ट्रैक्ट करने से। नेक्स्ट is, तो यहां पर बोला गया, देखो यहां लिखवाया भी है अठारह साल एज पर which act, ये पूरा नोट्स में दिया आपको मैंने, इक्कीस साल as per Guardian Wards Act eighteen ninety. तो ये बन गया हमारे पास कौन सा, कैपेसिटी ऑफ पार्टीज या कैपेसिटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट या कॉम्पिटेंसी ऑफ पार्टीज। क्लियर है? नेक्स्ट पे आता हूं। नेक्स्ट हमने लिखा, हमने हमारे पास में कौन सा, फ्री कंसेंट वाला पार्ट। तो फ्री कंसेंट में क्या लिखा, देखो देखो देखो, फ्री कंसेंट में क्या लिखा, सेक्शन नंबर फोर्टीन कहता है इसके बारे में, the consent of party मतलब promisor promisee must be Free to make agreement to a valid contract. अगर आप चाहते हो अग्रीमेंट को वैलिड कॉन्ट्रैक्ट बनाना तो वहां पर आपका कंसेंट फ्री होना चाहिए। आगे लिखा हुआ है according to section number fourteen, जिसको हम लिखेंगे प्रॉपर इसके चैप्टर वाले पार्ट में, या सुन लो, the consent is said to be free when it is not caused by, first लिखा कोएर्शन, दूसरा क्या है अनड्यू इन्फ्लुएंस, तीसरा fraud, fourth misrepresentation, fifth is mistake. इन पांचों में से किसी के थ्रू भी लिया, इन पांचों में से किसी के थ्रू भी अगर आपने किसी को यूज करके कॉन्ट्रैक्ट को लिया है, किसी की सहमति ली है, तो लॉ कहता है मैं उस कॉन्ट्रैक्ट को वैलिड कॉन्ट्रैक्ट नहीं मानने वाला, मैं नहीं मानने वाला, ना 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 भैया बिल्कुल नहीं मानेंगे हम। तो वही लॉ ने साफ साफ डिनाई कर दिया इस पार्ट को लेके। लिखते हैं अपने पास में आगे, बोलो आप समझ में आया नहीं आया? बोला क्लियर है फ्री कंसेंट क्या होता है, क्या मतलब होता है? तो इसका मेन पार्ट क्या है exam exam point of view से? इसका मेन पॉइंट है बेटा ये वाला, this part is important in this. ये पांच केसेस आपको नाम याद रखने हैं। Examiner can ask a question on this, पूछ सकता है भाई साहब, और पूछे गए हैं क्वेश्चन, ये भी ध्यान रखना। आगे बढ़ू, नेक्स्ट is, देखो ये क्लियर हो गया कैपेसिटी ऑफ पार्टीज। आगे बढ़ सकता हूं? बताओ बताओ बताओ, नोटिंग कर लिया पूरा इसको? Okay, notes with books with question, ऐसे पढ़ने वाले हैं। ये क्लियर है? नेक्स्ट पे आता हूं। नेक्स्ट is free consent का मतलब क्या होता है? फ्री कंसेंट का मतलब सहमति फ्री होनी चाहिए। नेक्स्ट is call, अब आगे लिखते हैं, हेडिंग बनाओ नेक्स्ट अपने पास में, यहां तक तो समझ में आ गया है ना। आगे लिखो लॉफुल ऑब्जेक्ट। फिर भी कोई शंका डाउट रहेगी तो आपको पता ही है, आपके प्रॉपर डाउट सेशन चलते हैं फिक्स टाइम के ऊपर। पढ़ते पढ़ते डाउट आए भेजो ना भाई साहब, क्या दिक्कत है, भेजो डाउट, जहां डाउट लगे वहीं फोटो क्लिक की और भेज दिया, इंस्टेंट। टेंशन नहीं लेने का, टेंशन नहीं लेने का, अपन बैठा थे तुम्हारे साथ में, है ना। ओके चलो आते हैं वर्ड लॉफुल ऑब्जेक्ट गाइस। अब बच्चा बोलता है यार एक बात बताओ, हमने ना अब वर्ड लॉफुल तो बाद में जानोगे, पहले जाना पूछोगे सर ऑब्जेक्ट क्या होता है। पहला वर्ड तो ऑब्जेक्ट के ऊपर आता है, हाँ है ना। फर्स्ट रिकॉल कराऊं, याद करते हैं। फर्स्ट था अच्छी बहू के संस्कारों में पहला संस्कार क्या था? Lawful offer, lawful acceptance. Second is intention to create legal relationship. Third is lawful consideration. Fourth is capacity of parties. Fifth पढ़ा हमने free consent and next is lawful object. अब बच्चा था ऑब्जेक्ट का मतलब क्या? अभी अभी कुछ देर पहले आप लोगों ने एक वर्ड सीखा था कंसिडरेशन, याद आया? तो वहां पर दो वर्ड आते थे, सर्विस या पैसा बदले में, कोई सामान, याद आ गया, कोई गुड्स और उसके बदले पैसा। सर कंसिडरेशन था, हाँ ठीक है ठीक है, मान लिया मान लिया कंसिडरेशन था। तुम्हारे आसपास जितना भी सामान रखा है एक बार नजर मारना ऐसे घुमा के देखना, एक बार घुमाओ अपने आंखों वाले कैमरा को, देखो अपने आसपास में जितना भी आइटम रखा है वो देखो, आपने उसे या तो परचेज किया है है ना, या किसी और ने परचेज किया है। और कौन होगा घर में? पापा ही होंगे, है ना, घर के पेरेंट्स ही होंगे, और कौन करेगा। तो एग्जाम्पल के लिए इंक्लूडिंग your cell phone ना चेक करो, तो आप लोगों का वो सामान आप जब लेके आए थे तो आपने उसके लिए क्या पे किया था? पैसा पे किया था, है ना। तो वो पैसा और वो गुड्स मिलके बनी थी कंसिडरेशन। लेकिन अगर मैं इन दोनों को अलग कर दूं, ये तू जा पैसा साइड कर देता हूं, तो बच क्या गया मेरे हाथ में? गुड्स बच गई, या इवन जो अभी तुम क्लासेस ले रहे हो, सर्विस, डॉक्टर सर्विस ली, लॉयर की सर्विस, आपकी सर्विस है ना, प्रोफेशनल की सर्विस, तो जो आपकी सर्विस और गुड्स कहलाती हैं उसे क्या बोलते हैं? उसे लॉ में कहते हैं बेटा ऑब्जेक्ट। क्या कहते हैं? उसी को लॉ में कहते हैं object. That means your object means whether it can be a good, goods या service, that is known as, उसी को कंसिडरिंग का पार्ट क्या कहलाता है? उसी को बोलते हैं ऑब्जेक्ट कहते हैं। तो लॉ कहता है भैया ऑब्जेक्ट लॉफुल होना चाहिए, होना चाहिए, वरना कॉन्ट्रैक्ट क्या नहीं बनेगा? कॉन्ट्रैक्ट वैलिड कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनेगा, नहीं बनेगा। तो कब बनेगा? आओ बात कर लेते हैं, चलो चलो चलो। तो वर्ड लिखते हैं इसके बारे में कि ऑब्जेक्ट लॉफुल कब होता है। तो लिखो, लिखो ऑब्जेक्ट, क्या लिखेंगे? Object in a contract. ओ लिखो साथ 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 लिखो, गाना गा के लिखो, object in a contract, object in a contract, इस object in a contract should be lawful, should be lawful, वो लॉफुल होना चाहिए। बट जैसे लॉफुल वर्ड लिखा फिर से माइंड में दुविधा चालू हो गई, अरे ये लॉफुल किस चीज का नाम है यार, बार बार लॉफुल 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 है, लॉफुल क्या होता है? जनरली आप एक वर्ड सुनते हो ना, लीगल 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 का मतलब भी क्या है? लॉफुल ही होता है। The word legal means lawful. तो हमारा ऑब्जेक्ट भी लॉफुल होना चाहिए। एग्जांपल दूं, सुनना, बात सुनना। किसी का मर्डर करना है, सर्विस है ना, है ना, हाँ, चोरी करनी है, डकैती करनी है, है ना, बॉम्ब बनाना सीखना है, तो बताओ क्या ये ऑब्जेक्ट लॉफुल है? बोला नहीं है सर। तो तुम्हें कैसे पता लॉफुल नहीं है? क्योंकि लॉ ने जिन चीजों को लिखा है उसके अकॉर्डिंग डील कर रहे हैं इस पार्ट को। जनरली जब इन चीजों को बोलते हैं लॉफुल नहीं है, लॉफुल नहीं है, it means you are going to explain, you are going to define the word कि which is lawful and which is not, which is not lawful, we can say unlawful कौन सा है। तो लोग कहता है ऑब्जेक्ट जो होता है कॉन्ट्रैक्ट के अंदर वो लॉफुल होना चाहिए। वो कब होता है? लिखो इस बारे में, लिखो should be lawful कब? When the object, कब होगा ऐसा? When the object is, word लिख रहा हूं ब्रैकेट में बड़ा बड़ा, नॉट. आपको चेक करना है कि क्या आपका ऑब्जेक्ट जो मैं लिखने वाला हूं उस कंडीशन में तो नहीं आता क्या। तो लिखते हैं नंबर वन, फर्स्ट लिखो ऑब्जेक्ट, लिखो is not oppose to public policy. लिखो मेरे साथ, समझ में आया? समझा समझाने का मेरा बेटा, तुम जानते हो ना, भरोसा है ना आपको, हाँ मुझ पे, हाँ लिखो not oppose to public policy.
पब्लिक पॉलिसी बोलते हैं आम जनता के अगेंस्ट में नहीं होना चाहिए। दूसरा लिखो इमोरल, अनैतिक नहीं होना चाहिए, मीनिंग बताऊंगा इसका मैं। थर्ड लिखो इल्यूजनरी, इल्यूजन भरा नहीं होना चाहिए। लोग बोलते हैं ना ख्याली फुला फुलाते हैं लोग, अरे मैं ऐसा कर दूंगा ऐसा होगा, तो वो इल्यूजन कहलाता है, इल्यूजनरी नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट लिखो इलीगल नहीं होना चाहिए। इलीगल का मतलब जिसे लॉ ने करने से मना किया, बल्कि जिसके लिए पनिशमेंट भी है उसे इलीगल कहते हैं। हाँ, नेक्स्ट आएगा, नेक्स्ट लिखो, और एक सिंगल वर्ड लिख देता हूं, अनलॉफुल या इम्पॉसिबल नहीं होना चाहिए। तो ये वर्ड लिखा मैंने यहाँ पे। तो ये क्या लिखा कि अगर आपका ऑब्जेक्ट लॉफुल नहीं है तो उस ऑब्जेक्ट से बनने वाला कॉन्ट्रैक्ट भी वैलिड कॉन्ट्रैक्ट नहीं कहलाएगा। तो बोला लॉ ने क्या कहा, लॉ कहता है बेटे कि कॉन्ट्रैक्ट बनाना है और बनाना है वैलिड कॉन्ट्रैक्ट, आपका ऑब्जेक्ट का लॉफुल होना मैंडेटरी है। लॉफुल कब होगा? जब वो ऑब्जेक्ट, कितना अच्छा एग्जांपल दिया था, डिफाइन देखो कितना मस्त तरीके से किया कि ऑब्जेक्ट लॉफुल कब नहीं होगा, लॉफुल कब होगा? जब वो ये नहीं होगा। ये मतलब जब वो oppose to public policy, oppose मतलब अगेंस्ट the public policy, आम जनता के लिए जो पॉलिसी बनी है उसके अगेंस्ट में नहीं होना चाहिए। दंगे करवाने की बात कर रहे हो, किडनैपिंग की बात कर रहे हो, मर्डर की बातें कर रहे हो, सोशल अनरेस्ट, समाज में शांति फैलाने की बातें कर रहे हो, क्या कहलाएगा? Oppose to public policy. Immoral, unethic नहीं होना चाहिए, that means आपकी सोसाइटी के सोशल वेलफेयर के अगेंस्ट में नहीं होना चाहिए। इसमें दो वर्ड सीखेंगे आगे। एक वर्ड है कनकबिनेज। क्या? कनकबिनेज, C U N C U B I N A G. इसको बोलते हैं बिना शादी के किसी के साथ रहने के लिए किया गया कॉन्ट्रैक्ट, वही पैसे के बदले कि साथ रहूंगा पैसा, ऐसा हुआ है पहले बताऊंगा। प्रोस्टिट्यूशन, वैश्यावृत्ति, जिस्म फरोशी का धंधा, that is called immoral nature की है। नेक्स्ट is illusionary नहीं होना चाहिए कि आज बैठ के और मैं ऐसा कर दूं ऐसा हो जाएगा, तो इल्यूजन जो एक्चुअली एग्जिस्ट नहीं कर रहा उसके लिए इल्यूजन ही कर रहे हो। इलीगल नहीं होना चाहिए, इसके लिए पनिशमेंट है, जैसे किडनैपिंग, मर्डर क्या है, इलीगल है। अनलॉफुल, इसके अलावा बाकी ऐसे कोई भी केस जिसे लॉ अलाउ नहीं करता वो भी नहीं होना चाहिए। इसका मतलब ऑब्जेक्ट लॉफुल तब होगा जब वो इनमें से नहीं आएगा, क्योंकि the best way to define the word lawful object is simply you are going to learn the word which is unlawful. वो किस कैटेगरी में आता है, वो इम्पॉसिबल नहीं होना चाहिए, वो डिस्क्वालीफाइड बाय लॉ नहीं होना चाहिए। ये लिखवाऊंगा आगे, चैप्टर आएगा हमारे पास में legality of object in consideration. तो यहां वर्ड क्या सीखा कि ऑब्जेक्ट का लॉफुल होना मैंडेटरी है to make a contract a valid contract. बहू को अच्छी बहू बनाने के लिए ये भी जरूरी है हमारे पास में। बोलो समझ में आया? नोटिंग हो गया? कोई शंका कोई दुविधा है तो बताओ बताओ बताओ। वर्ड याद रहेंगे, opposed policy, immoral, illusionary, illegal, unlawful. और भी वर्ड इसमें लिखवाऊंगा आगे, तो उन वर्ड के अलावा कुछ मिलेगा नहीं एग्जाम में, टेंशन मत लो, जो करवा दूंगा उससे बाहर नहीं मिलेगा, गारंटी।
पक्का। ओके, आगे बढ़े, नेक्स्ट पे आते हैं गाइस। तो ये हो गया हमारा लॉफुल ऑब्जेक्ट। तो पहला हमने पढ़ा कैपेसिटी, फ्री कंसेंट, अब आया लॉफुल ऑब्जेक्ट। तो नेक्स्ट की ओर आते हैं बेटा, और नेक्स्ट लिखते हैं हमारे पास में कौन सा, लिखो लिखो agreement, write the word agreement, ये वर्ड लिखना बड़ा प्यारा वर्ड है, agreements not expressly, agreement not expressly, गाना गाओ, not expressly declared to be void, declared to be void. तो क्या मुझे तुम्हें वॉइड का मीनिंग बताना पड़ेगा क्या? आगे वर्ड लिख दिया अग्रीमेंट, पीछे लिख दिया वॉइड, तो क्या इसके ऊपर डीप में जाना पड़ेगा? नहीं नहीं सर, ऐसा नहीं करने देंगे, टेंशन मत लो, इतने तो हम भले भले बच्चे हैं, भोले भाले बच्चे, प्यारे प्यारे, है ना। तो क्या बोला, agreement not expressly declare to be void, क्या मतलब हुआ इसका? so, एक बार रीडिंग करना, दोबारा रीडिंग, लाइन रीडिंग करना। Agreement not expressly declare to be void. अब इन शब्दों को तोड़ता हूं, ब्रेक करता हूं, समझ में तब आएगा अच्छे से। अग्रीमेंट का मीनिंग तो आप जानते हो, every promise, every set of promises forming consideration for each other is known as agreement. बेटा एक्सप्रेसली का मतलब होता है बोलकर या लिखकर किया गया काम। लोग कहते हैं भैया जिस चीज को बोलकर लिखकर बताते हो, बाय वर्ड्स, ओरल और रिटन, लिखकर, उसे लॉ में एक्सप्रेसली एक्सप्रेसली वर्ड बोलते हैं। आगे लिखा वॉइड, वॉइड का मतलब सीख चुके हो, which is not enforceable by law, नहीं होना चाहिए। तो इसका मतलब क्या हुआ, पूरी लाइन का मतलब क्या हुआ? इस लाइन का मतलब ये हुआ बेटा कि इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के अलावा, समझना पहले समझते हुए लिखते हैं इसको, ठीक है। इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के अलावा बहुत सारे एक्ट्स हैं, मैरिज एक्ट है, I P C है, इंसॉल्वेंसी एक्ट है, रिमेंबर सिविल लॉज है हमारे पास में, तो कंपनी एक्ट है, तो बाकी जितने लॉज हैं, अगर उन एक्ट के अंदर, अगर उन लॉ के अंदर किसी अग्रीमेंट को या किसी कॉन्ट्रैक्ट को पहले से ही वॉइड डिक्लेयर किया गया है, तो वो एक्ट, वो कॉन्ट्रैक्ट इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में भी वॉइड ही रहेगा। सर एग्जांपल दो, पहले एग्जांपल फिर लिखवा देना। बाबा राम रहीम, बाबा राम रहीम, आसाराम बापू, अब वो जेल में है, रिमेंबर, बेल पे बाहर आ जाता, कोई एग्जांपल कोई चला जाता, रिमेंबर। तो बताओ जब तक उनकी जेल सेंटेंस, उनका जेल चल रहा है, उनकी कैद, उनकी सजा चल रही है, कि तब तक वो लोग कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं? नया कॉन्ट्रैक्ट अलाउड नहीं है। विजय माल्या, नीरव मोदी, जब तक वो लोन नहीं चुका देंगे तो एज पर इंसॉल्वेंसी एक्ट वो नया लोन नहीं ले सकते। ले पाएंगे? नहीं ले पाएंगे। तो ये जो तरीका क्या बोला, अलग अलग एक्ट ने कुछ अग्रीमेंट या कुछ कॉन्ट्रैक्ट को पहले से वॉइड डिक्लेयर किया हुआ है, तो वो यहां भी इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में भी वॉइड ही रहेगा। आओ बात कर लेते हैं। तो क्या बोला, पढ़ना लिख लेते हैं। अब तो हमें समझ में आ गया, अब लिखवा दो, चलिए लिखवाओ, अभी तो क्लियर है हमें, तो लिखो बेटा। इसका मतलब क्या है, लिखो, Any agreement, I can use the word, लिखो मेरे साथ, लिख लिया तो क्लैरिटी आ जाएगी। एनी अग्रीमेंट बैकस्लैश कॉन्ट्रैक्ट लिख दूं? हाँ लिख दो, अब तो हमें मीनिंग पता है क्यों लिखते हो आप। हाँ, एनी अग्रीमेंट और कॉन्ट्रैक्ट लिखो which is declared, जिसे डिक्लेयर किया जा चुका है, डिक्लेयर्ड एज वॉइड, जिसे वॉइड डिक्लेयर किया जा चुका है, किसमें लिखो? In any other law, in any other law, किसी अदर लॉ में, मतलब किसी अदर एक्ट में। तो क्या होगा? लिखो सच कॉन्ट्रैक्ट और अग्रीमेंट, ये सच अग्रीमेंट, सच अग्रीमेंट और कॉन्ट्रैक्ट। बाबूजी वो वाला अग्रीमेंट और वो वाला कॉन्ट्रैक्ट क्या होगा बताओ, क्या होगा? सर अग्रीमेंट और contract will also be treated as void, will also be treated as void. क्या बोलेंगे? उसको भी यहां पर void माना जाएगा। Void कहां पे, कहां पे, कहां पे, कहां पे, कहां की बात कर रहे हैं, कहां की बात कर रहे हैं? सोचो, बताओ मेरे को, तुम्हारे दिल की आवाज सुनूंगा, बताओ। हाँ, अच्छा इंडियन कॉन्ट्रैक्ट में, हाँ void in the Indian Contract Act, तो वो हमारे इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में भी वॉइड ही डिक्लेयर किया जाएगा, माना जाएगा। उसे आप वैलिड नहीं बना सकते, उसे आप वैलिड नहीं बना सकते। चाहे नीरव मोदी कितना जोर लगा ले कि नहीं जी मैं सारे एसेंशियल एलिमेंट पूरे कर दूं, बोला भाई तू ये तो पूरा कर ही नहीं पाएगा ना, क्योंकि तूने किसी और लॉ के अंदर, तुझे किसी और लॉ में, इंसॉल्वेंसी एक्ट के अंदर तेरे को डिनाई कर दिया गया कि unless you paid your earlier debts you are not allowed to make a contract in India. तो तेरे को मना किया है ना, तो यहां भी मना ही रहेगा, यहां अलाउड नहीं करेंगे। तो मतलब इसका मतलब क्या हुआ, तू वैलिड कॉन्ट्रैक्ट तभी बन पाएगा जब आपको डिनाई ना किया गया किसी और लॉ के अंदर। एग्जाम्पल लिखवाऊं, एग्जाम्पल लिखते हैं इसमें, चलो लो भैया लो, एग्जाम्पल यहां लिख लेते हैं ताकि और अच्छी क्लैरिटी आ जाए। हालांकि नोट्स में एग्जाम्पल और भी दिए मैंने, कुछ नया लिख लेते हैं। लिखो नंबर वन, लिखो एन अग्रीमेंट, लिखो agreement in restraint of marriage. क्या लिखा? रेस्ट्रेंट का मतलब होता है बेटा रोकना या तोड़ना, ब्रेक कर देना। Agreement in restraint of marriage, किसी की शादी तोड़वाने के लिए किया गया अग्रीमेंट। किसी का अच्छा हंसता खेलता परिवार था, तुमने उसकी बीवी को प्रपोजल दे दिया, मैं तेरे को एक करोड़ रुपए दूंगा, अपने पति को डाइवोर्स दे और बाद में मुझसे शादी कर ले। <laughs> लो बताओ, सोचो। तो लोग क्या बोलता है, कह रहा है मैरिज एक्ट में ऐसे अग्रीमेंट को वॉइड किया गया है, तो वहां वॉइड है तो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट में भी क्या रहेगा, वॉइड ही रहेगा। एज एग्जांपल नंबर टू लिख लो, और लिख लो agreement in restraint, ऐसे बहुत सारे हैं, आगे आगे पूरे लिखवाऊंगा। Agreement in restraint of trade, किसी का बेचारे का अच्छा वाला लीगल बिजनेस चल रहा है, अच्छा वाला बेचारा धंधा कर रहा है, अपना काम कर रहा है, और तुम कह रहे हो बंद करवाओ इसका बिजनेस, ओ पैसा ले, हाँ बंद करवाओ। आप बताओ किसी का लीगल बिजनेस रोकने की कोशिश कर रहे हो, रेस्ट्रेंट का मीनिंग क्या सीखा हमने? जिसको रोकना या तोड़ना, तो उसको करने की कोशिश किया गया। तो क्या बोला भाई, आपके अदर लॉज के अंदर इन्हें मना किया गया है, रिमेंबर। तो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में भी क्या रहेगा, वो वॉइड ही रहेगा, उसे आप वैलिड नहीं बना सकते। फिर बोलो समझ में रहेगा बेटा? तो what is the meaning of agreement expressly declared to be void? Clear है? ऐसे नहीं, और दिखाओ भी तो सही साथ साथ में। ओके लो बेटे, तुम्हारी, तुम जब कहते हो बेटा तुम्हारे आगे नहीं चलती मेरी, ना ना ना, मतलब ही नहीं, चलानी भी नहीं अपन ने भैया। हाँ तो वर्ड पढ़ना, दो वर्ड पढ़े, दोनों यहां लिखे हुए हैं। लो भैया लो, इनके भी दर्शन कर लिए जाएं पहले। तो वर्ड क्या है? लॉफुल ऑब्जेक्ट, दूसरा है agreement not expressly declared to be void, वो नहीं होना चाहिए। तो क्या बोला, वर्ड पढ़ना, क्या था ऑब्जेक्ट और पर्पस। पहले लॉफुल का पढ़ रहा हूं, उसको लॉफुल तब कहा जाएगा जब वो ऑब्जेक्ट क्या होगा, it is not unlawful, oppose to public policy, immoral, illegal या किसी और फ्रॉड वाले पर्पज के लिए ना हो। आगे not expressly का मतलब क्या है, वो नहीं होना चाहिए किसी भी और लॉ के अंदर void, in any other law in force. Void declare किया गया होगा तो भैया उसका केस में क्या होगा, वो यहां पर भी वॉइड रहेगा। एग्जाम्पल यहां पर भी मैंने वही लिखवाया है, वेजरिंग अग्रीमेंट बताऊंगा, बैट लगाना, शर्त लगाना। अक्सर जो बोल बोलते क्रिकेट की बैटिंग बैटिंग लगाएंगे, पैसा लगाते हैं, है ना, उसको लोगों ने मना किया हुआ है। हाँ तो पढ़ेंगे, उसको बोलते हैं वेजरिंग एग्रीमेंट। वेजरिंग मतलब बैट लगाना, अग्रीमेंट शादी रोकना किसी की, किसी की पर्सनल फ्रीडम को नुकसान पहुंचाना। भाई कोई, हर किसी की प्राइवेसी का राइट है ना इंडिया में, तुम किसी की प्राइवेसी अफेक्ट कर रहे हो बताना, तो क्या होगा? तो वो मना किया गया। तो वहां मना किया तो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट में भी वो डिनाई ही रहेगा, वो वैलिड नहीं हो सकता, वो नहीं हो सकता बेटा वैलिड। बोलो क्लियर हो गया? तो ये बन गया हमारे पास में नोट, यहाँ पे एक वर्ड लिखा लिखा है नोट, हाँ लिखा है not expected to be void. समझ में आ गया? कोई डाउट इसके ऊपर पूछना पूछ सकते हो, इसमें कोई डाउट आएगा तो मुझे आप भेजेंगे, याद रखना। इसमें किसी भी पार्ट में डाउट आएगा तो आप मुझे वो डाउट सेंड करेंगे। क्लियर है? आगे बढ़ जाऊं, चलो नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट बस खत्म होने वाला है बेटा ये पार्ट। नेक्स्ट लिखो possible to perform. Next is possible to perform. अगर आप चाहते हो कि आपका कॉन्ट्रैक्ट वैलिड कॉन्ट्रैक्ट बने तो बताओ ना। अब ऐसा कॉन्ट्रैक्ट करो, चांद तारे तोड़ के ले आऊंगा तुम्हारे लिए, डेड बॉडी में जान डाल दूंगा, बताओ, है ना। I will put the life into dead body for rupees two lakh, है ना, बाबा बाबा, है ना। अब बताओ तो टेल मी, अगर ऐसे कोई अग्रीमेंट या कॉन्ट्रैक्ट करने जा रहा है जो पूरा नहीं हो सकता, लोग क्या बोलेगा, कर लो, अलाउड है, is it so? Law enforce करेगा क्या?
नहीं करेगा। मतलब नहीं करेगा मतलब क्या है सर? पॉसिबिलिटी तो होनी चाहिए परफॉर्म होने की। परफॉर्म मतलब फुलफिल होने की। The word perform simply means fulfil. क्या बोलते हैं? फुलफिल। तो अगर आप कॉन्ट्रैक्ट या अपने पास में अग्रीमेंट कर रहे हो तो उसका पॉसिबिलिटी होनी चाहिए फुलफिल होने वाली। तो क्या लिखेंगे? लिखो, नोट करते हैं। तो बोला बेटा लिखो अग्रीमेंट और कॉन्ट्रैक्ट। मैं इसीलिए दोनों वर्ड लिख रहा हूं ताकि एग्जाम में क्वेश्चन में अगर इन दोनों में से कोई भी वर्ड आया, कोई भी वर्ड आया तो ये डाउट में ना रहे कि अरे अग्रीमेंट लिखवाया था सर ने तो कॉन्ट्रैक्ट नहीं लिखवाया, दोनों स्लैश लगा दिया। ओके, आप पढ़ चुके हो बेटी बहू वाली कहानी, लास्ट क्लास में पढ़ा था हम लोगों ने बेटी बहू वाला पार्ट, कि अग्रीमेंट को पहले कॉन्ट्रैक्ट बनाना पड़ेगा, कॉन्ट्रैक्ट को वैलिड कॉन्ट्रैक्ट की बात करते हो। या डायरेक्टली अगर अग्रीमेंट वर्ड लिखा हुआ है इसका मतलब अगर वो बात कर रहा है कि अग्रीमेंट वैलिड कॉन्ट्रैक्ट कब बनेगा, तो इसका मतलब वो कॉन्ट्रैक्ट बना चुका है, उसको मान रहे हो कॉन्ट्रैक्ट है, एनफोर्स हो चुका है। तो वर्ड पढ़ना क्या बोला? Possible to perform, which means an agreement और कॉन्ट्रैक्ट। क्या होगा? एन अग्रीमेंट और कॉन्ट्रैक्ट लिख लो, should be, must be, होना चाहिए, ऑप्शन थोड़ी है। क्या लूंगा? मस्ट बी, लिखो अग्रीमेंट और contract must be capable, must be capable of being performed. तो लोग कहता है भैया ऐसे कॉन्ट्रैक्ट या ऐसे अग्रीमेंट अगर आप कर रहे हो जिन्हें पूरा किया जा ही नहीं सकता। याद आया छुई मुई वाली कहानी, मुमताज वाली कहानी, जो बंदा मर गया उसे शादी कैसे करोगे तुम बताओ? नहीं मैं तो करूंगा, मैं तो उसी से करूंगा। अब बताओ तुम जिद करके बैठ गए, है ना? तुमने टीवी में कोई कार्टून देख लिया, बोल रहा शादी करूं तो इसी से करूं, सिंड्रेला लेके आओ मेरे लिए तो सिंड्रेला, है ना? अब सिंड्रेला कहां से लाए तुम्हारे लिए बताओ ना, और कॉन्ट्रैक्ट है भाई शादी इसी से कराओगे। अब समझो ध्यान से, जिस चीज को फुलफिल किया नहीं जा सकता उसके लिए अगर कॉन्ट्रैक्ट करते हो तो लॉ कहता है भैया वो कॉन्ट्रैक्ट वैलिड तो नहीं मानेंगे हम उसको। तो लॉ ने मना कर दिया वैलिड कॉन्ट्रैक्ट नहीं होगा, मतलब उसकी पॉसिबिलिटी होनी चाहिए परफॉर्म करने की। तो एक वर्ड लिखते हैं यहां पर, लिखो इम्पॉसिबिलिटी ऑफ परफॉर्मेंस। क्या लिखा मैंने word? Impossibility of performance. Impossibility of performance makes an contract, या मेक्स ए कॉन्ट्रैक्ट, क्या बना देगा उसको? A void contract. अगर किसी कॉन्ट्रैक्ट को बना तो लिया बट उसे फुलफिल किया नहीं जा सकता तो लो उस कॉन्ट्रैक्ट को करने से डिनाई कर देगा। क्लियरली बोल दिया भैया मैं ऑप्शन लूंगा ही नहीं, कह रहा लो कह रहा है वैलिड तो सोचना ही मत।
जिस चीज को फुलफिल किया नहीं जा सकता, that contract will be termed as void contract. उसे क्या बोलते हैं? Void contract. ये हो गया इसका मीनिंग। तो वर्ड देखो समझना से। पहला वर्ड क्या है, रीडिंग कर लो। पॉसिबिलिटी होनी चाहिए फुलफिल होने की। तो क्या बोला, कॉन्ट्रैक्ट एग्रीमेंट परफॉर्म होने के लिए कैपेबिलिटी होनी चाहिए। अगर इम्पॉसिबल नेचर का कोई काम तो वो कॉन्ट्रैक्ट वॉइड ही रहेगा, उसे वैलिड नहीं कह सकते आप लोग। That contract will not be termed as valid, वो वैलिड नहीं बनेगा। क्लियर रहेगा। अब एग्जांपल, एग्जांपल भी लिख लो ताकि याद भी रहे, क्लैरिटी रहे हमारे पास इसमें। एग्जांपल, आगे एक वर्ड आएगा सुपरवीनिंग इम्पॉसिबिलिटी, वो इसके चैप्टर में पढ़ाऊंगा, चैप्टर आएगा अलग से इसका, वहां पढ़ाने वाले हैं। ओके, एग्जांपल लिखो बेटा, लिखो। मैं बोलता हूं अन अग्रीमेंट, जो मैंने बोला वही लिख देता हूं। An agreement to put the life, to put the life into a dead body, into a dead body. किसी डेड बॉडी में जान डालने की बात कर रहे हो, फोर रुपीज पचास हजार, कितना मस्त धंधा है ना, है ना, कितना मस्त धंधा है। डेड बॉडी में जान डालने की बातें कर रहे हो बेटे, तुमसे बड़ा चमत्कारी इंसान कौन होगा भाई, समझो जान से। तो लोग कहते हैं पचास हजार में जान डाल दूंगा, है ना। तो सोचो ना, तो ऐसे जो कॉन्ट्रैक्ट किए जा रहे हैं, ऐसे जो अग्रीमेंट किए जा रहे हैं, मैं तुम्हारा भविष्य बता दूंगा, है ना, लाओ तुम्हारा हाथ, भाग्य की रेखाएं, है ना, तुम्हारा शनि का राहु के साथ पंगा चल रहा, राहु पड़ोस की गली में, अरे मैं समझ रहा हूं जान से क्या बोल रहा हूं। अब कहने का मतलब जब कोई पर्सन तुमसे ऐसे कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है जिसे फुलफिल किया नहीं जा सकता, जिसे परफॉर्म नहीं किया जा सकता, तो कहता कितना ही कर लो मेरे भाई, कितना ही कर लो, वो तो वॉइड ही रहेगा, उसे वैलिड बना नहीं सकते। इसलिए रिक्वायरमेंट क्या है कि कॉन्ट्रैक्ट अगर कर रहे हो तो पॉसिबिलिटी होनी चाहिए, होनी चाहिए। कि पॉसिबिलिटी नहीं है अगर पूरा फुलफिल करने की, तो कॉन्ट्रैक्ट भी वैलिड कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनेगा, नहीं बनेगा। आगे नोट हो गया, क्लियर है, कोई डाउट है बताओ बंधुओं, is it कोई डाउट? मीनिंग क्या कहना चाहता है, क्या नहीं हो सकता? तो वर्ड है इम्पॉसिबिलिटी वाले वर्ड पे आया तो ऑलवेज वॉइड रहेगा, वो वैलिड हो ही नहीं सकता बेटा। क्लियर है? एग्जाम्पल भी लिख दिया हमने। चांद तारे तोड़ने की बातें कर रहे हो, इम्पॉसिबिलिटी। जो चीज डिस्ट्रॉय हो गई उसको कह रहे हो उसी को बेच दो, ठीक कर दोगे। गाड़ी गाड़ी कूद गई, ब्लास्ट हो गई, बोल नहीं वापस आई वो सेम गाड़ी उसी को उठा के लाएंगे, ठीक वैसी बन जाए। समझ रहे क्या बोल रहा हूँ? डिस्ट्रक्शन वाला पार्ट, डेथ वाला केस, तो उस केस में कॉन्ट्रैक्ट वैलिड नहीं बनेगा। क्लियर हो गया? आगे आते हैं, समझ में आ गया? नेक्स्ट पे आते हैं गाइस। The next is, लिखो बस दो और बच्चे खत्म हो जाएगा फिर टॉपिक चैप्टर ये वाला। लिखो सर्टेन, क्या बोलेंगे? सर्टेन। अब सर्टेन के अंदर क्या आता है?
किसके सर्टेन की बात कर रहे हैं, किसके सर्टेन की बात कर रहे हैं बताऊं? ऑब्जेक्ट की। क्या बोला? ऑब्जेक्ट की, मतलब जिसकी बात हम कर रहे हैं लॉफुल ऑब्जेक्ट की। हाँ आपके, अब सुनना वर्ड बोलना, सुनना, सुनो सुनो सुनो। लोग कहता है भाई कॉन्ट्रैक्ट को वैलिड कॉन्ट्रैक्ट बनाना है तो उसके आपके कॉन्ट्रैक्ट में ना टर्म्स एंड कंडीशंस होती हैं। सर टर्म्स एंड हमने सुना है sir, terms and condition, read all the terms and condition. Term ये क्या होता है terms and condition? Terms and condition का मतलब होता है कंसिडरेशन के पार्ट, मतलब आपका ऑब्जेक्ट और आपकी अमाउंट। अब किसी कॉन्ट्रैक्ट में ऑब्जेक्ट है, अमाउंट नहीं है, अमाउंट है, ऑब्जेक्ट नहीं है, तो इसे बोलेंगे कि आपके कॉन्ट्रैक्ट के टर्म्स एंड कंडीशन सर्टेन नहीं थे। एग्जाम्पल के लिए, I will sell I will sell this cell phone to you for whatever amount you wants to pay. I will sell this comb to you for whatever amount you wants to pay. क्या मिसिंग है? क्या मिसिंग है? अमाउंट मिसिंग है सर। तो इस कॉन्ट्रैक्ट को क्या बोलोगे? लोग कहते हैं इस कॉन्ट्रैक्ट को हम बोलेंगे अनसर्टेन टर्म्स एंड कंडीशन। और जब अनसर्टेन होगा तो कॉन्ट्रैक्ट वैलिड नहीं बनेगा। इसलिए रिक्वायरमेंट क्या है कि if you really want to make a contract valid contract, क्या होना चाहिए? वहां पर आपके टर्म्स एंड कंडीशन सर्टेन होने चाहिए, नहीं तो वैलिड नहीं बनेगा। तो लिखो, क्या लिखेंगे? लिखो the terms and condition, the terms and condition, the terms and condition क्या होने चाहिए in a contract, in a contract, किसी कॉन्ट्रैक्ट के टर्म्स एंड कंडीशन क्या होने चाहिए? लिखो should be, must be certain, होने चाहिए, ऑप्शन नहीं दिया तुमको, must be certain, not vague. एक वर्ड लिख रहा हूं मैं, not V A G U E, vague मतलब होता है हिडन, छिपे हुए नहीं होने चाहिए कि हाँ दे देना पैसे कोई बात नहीं। पड़ोसी अंकल बोलते हैं अरे ले जा बेटा ले जा, देख लेंगे देख लेंगे, कुछ नहीं होता लो में। लोग कहता है भैया पूछ लो कितना कितना है ना। तो बात आई हमारे पास कितनी किसकी sir? Simply terms and condition का सर्टेन होना जरूरी है। हिडन होंगे तो भैया कॉन्ट्रैक्ट वैलिड नहीं होगा, हिडन हुए तो कॉन्ट्रैक्ट वैलिड नहीं होगा, ठीक है। अब इस पे एग्जांपल लिखवाऊं, चलो एग्जांपल लिखते हैं ताकि तुम्हें और अच्छे से क्लैरिटी यहां पर आ जाए। चलो फर्स्ट एग्जांपल लिखता हूं मैं, ये टारगेट एग्जांपल। एग्जांपल में मैं तुम्हारे पास एग्जांपल ले रहा हूं, सुनना ध्यान से और चेक करना, बताना मुझे कि कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है क्या। ये चेक करना कि हाँ कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है नहीं है, ये चेक करना तुमको, ठीक है। आप देखो example number one, I am giving you question. जितने एग्जांपल लेते हैं ना, treat their examples as questions. Exam में क्वेश्चन आ गया सोचो तो क्या आंसर करके आओगे इसका, ये सोचना था, ठीक है। समझ लो क्लास में प्रैक्टिस कर रहे हैं हम लोग हर चीज की, बात का भूल जाओगे बेटा, लो है, इसलिए इसलिए यहां साथ करेंगे तो लो हमेशा याद रहेगा, याद रहेगा, ठीक है। अब बात करते हैं नंबर वन, क्या बोलेंगे? पहला लिख रहा हूं, लिखते हैं गुड्डू Guddu wants to, लिख लो मेरे साथ में, Guddu wants to sell his car to Guddi. Guddu Guddi को, गुड्डू गुड्डी को अपनी गाड़ी बेचना चाहता है फॉर सम अमाउंट या फॉर सम रुपीज। बताओ बेटा, ऑब्जेक्ट का मतलब क्या होता है? ऑब्जेक्ट का मतलब, टर्म कंडीशन मतलब, टर्म्स एंड कंडीशन का मतलब होता है कि भैया प्राइस कितना और ऑब्जेक्ट में क्या। ऑब्जेक्ट का मतलब गुड सर्विस, तो कितना प्राइस कितना ऑब्जेक्ट। अब बताओ इसमें क्या मिसिंग है? ऑब्जेक्ट मिसिंग है या फिर प्राइस मिसिंग है? सर साक्षात दिख रहा है, कार तो ऑब्जेक्ट हो गया, बट प्राइस की बात नहीं की, मेंशन नहीं किया प्राइस कितना, तो ये क्या हो गया? अनसर्टेन। अनसर्टेन बोलेंगे इसको। और क्या ये वैलिड बनेगा? नो, it is void, ये वैलिड नहीं बन सकता। सेम एग्जांपल एक और लिख लो, लिखता हूं गुड्डू, सेम लिख देता हूं, Guddu wants to sell something, Guddu wants to sell something, Guddu कुछ बेचना चाहता है, समथिंग टू गुड्डी। चेक करना क्या होगा, टेल मी, सुनते रहो। Guddu wants to sell something to Guddi for whatever amount, for whatever amount, whatever amount Guddi wants to pay. Guddi, Guddi बुड्ढी नहीं है, गुड्डी है, wants to pay. बताओ बेटा, गुड्डू गुड्डी को कुछ बेचना चाहता है, जो भी गुड्डी प्राइस देना चाहे उसके लिए, wants to sell something something. Tell me, क्या यहां पर अमाउंट या ऑब्जेक्ट दोनों हैं या दोनों गायब है? बोलो क्या है, बताओ बताओ। अमाउंट या ऑब्जेक्ट दोनों है या गायब है सर? तो दोनों गायब है सर। अब दोनों नहीं है मतलब क्या? अगेन अनसर्टेन हेंस वॉइड, याद रहेगा। तो एक भी मिसिंग हुआ तो भी वॉइड, दोनों मिसिंग तो वॉइड है ही है वो। तो लोग कहता है भैया सर्टेन होगा तो वैलिड, अदरवाइज वॉइड। मतलब एग्जांपल मैंने अभी तो तुम्हें जितने एग्जांपल दिए, जितने एग्जांपल दिए, I want to sell this calculator to you for rupees two hundred, amount भी है और प्राइस भी है, अमाउंट भी है और ऑब्जेक्ट भी है, तो ये क्या हो गया? This is valid, certain है यहाँ पे चीजें। तो यहां पर आपने इसकी एक एक संस्कारी कंडीशन पूरी कर दी, कब? जब आप दोनों चीज दे देते हो हमारे पास में। क्लियर हो गया? एक और लिखे फिर लास्ट खत्म हो जाएगा ये वाला पार्ट। हालांकि एक और होता है म्यूचुअल कंसेंट, उसका मतलब होता है बेटा सुन लो, खाली बुद्धि नहीं सुन लो ध्यान से, जब दोनों पार्टी सेम बात पे एग्री कर रही हो उसे बोलते हैं म्यूचुअल कंसेंट। नेक्स्ट लिखते हैं, लास्ट लिखते हैं इसके अंदर इंपॉर्टेंट वाले पार्ट में लिखो, लिखो लीगल फॉर्मेलिटीज। सर बुक तो दिखा दो, इसके बाद दिखाता हूं, ठीक है। लिखो लीगल फॉर्मेलिटीज, Legal formalities generally, अब सुनना बड़े काम की बात, सुनो, पता लगा मुझे, बताओ यहां तक क्लियर है नहीं बताओ, ये क्लियर है? सर्टेन वाला वर्ड क्लियर है बेटा? नोटिंग भी हो गया, बोलो क्लियर है? ओके चलो आगे, ये वाला पार्ट क्लियर हो गया। इनमें कोई डाउट है किसी को? डाउट रहे तो बार बार रिपीट कर रहा हूं, डाउट सेशन फिक्स है सी ओ सी के अंदर, आप अपने डाउट के टाइमिंग पे मुझे अपने डाउट भेज सकते हैं, you can directly WhatsApp me. Okay चलो अब आते हैं बेटा नेक्स्ट के ऊपर। The next is legal formalities. तो क्वेश्चन सुनना, सुनो ध्यान से बात को, क्या होता है लीगल फॉर्मेलिटी, क्या होता है, क्या लगता है कि लीगल फॉर्मेलिटी का मतलब क्या होता है? गाइस लॉ में ना कहीं भी ऐसा नहीं लिखा हुआ, सुनना, लॉ में कहीं भी ऐसा नहीं लिखा हुआ कि कॉन्ट्रैक्ट बनाओगे ना या अग्रीमेंट बनाओगे तो वो हमेशा रिटर्न में होना चाहिए। ये बात मैंने फर्स्ट क्लास में बोली थी, याद करो। लॉ में कहीं ऐसा नहीं लिखा हुआ कि कॉन्ट्रैक्ट या अग्रीमेंट बनेगा, इसके बारे में नेक्स्ट टॉपिक आएगा टाइप ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, वहां पढ़ाऊंगा डिटेल के अंदर, पीछे बात पहले भी कर चुका हूं इसके रिगार्डिंग कि अग्रीमेंट या कॉन्ट्रैक्ट तभी बनेगा जब वो रिटर्न में होगा ना, जब उस पर स्टैंप लगेगी ना। तो लॉ कहता है भैया ऐसा कहीं नहीं लिखा मैंने, लेकिन अगर कुछ एक्ट हैं, जैसे एक्ट है transfer of property act, transfer of property act eighteen eighty two, उस एक्ट के अंदर क्या होता है, sale and sale and purchase of immovable property आती है, गुड्स, लैंड, बिल्डिंग। तो लैंड की सेल कैसे मुंह से बोल के होती है, हाँ ये जमीन तेरी हुई, ठीक है, पांच लाख भी तेरे हुए, ऐसा होता है क्या? नो। तो कुछ एक्ट की अगर रिक्वायरमेंट है, एक्ट बोलता है स्टैच्यूट, स्टैच्यूट की रिक्वायरमेंट है, स्टैच्यूट को एक्ट को मतलब एक ही है। तो अगर कुछ एक्ट की रिक्वायरमेंट है कि कोई कॉन्ट्रैक्ट रिटर्न में चाहिए, उस पर साइन भी होने चाहिए, उस पर स्टैम्प भी होनी चाहिए, तो लोग कहता है भैया वो उसकी रिक्वायरमेंट है और तो उसका फुलफिल होना जरूरी है उस कॉन्ट्रैक्ट को वैलिड कॉन्ट्रैक्ट बनाने के लिए। एक तरफ देखो समझना, एक तरफ लोग बोल रहे हैं रिक्वायरमेंट नहीं है, एक तरफ लोग कह रहा है भैया अगर किसी एक्ट की रिक्वायरमेंट है तो वो होना चाहिए, अदरवाइज वो वैलिड कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनेगा। And this is your legal formality वाला पार्ट। आओ लिख लेते हैं। ओ क्लैरिटी मिली? मिल गई सर, मिल गई। आओ लिखो, लिखो जनरली, लिख देता हूं इस वर्ड को, जनरली क्या होता है, it is not mandatory, generally it is not mandatory, ये मैंडेटरी नहीं है क्या, टू मेक एन अग्रीमेंट, कि किसी अग्रीमेंट को in writing, कि राइटिंग में ही हो, साइंड ही हो, सिग्नेचर ही जरूरी हो उसके ऊपर, या as per Indian stamp act उस पर स्टैंप लगी हो। नॉर्मली रिक्वायरमेंट नहीं होता, generally this is not a requirement, नहीं भी है तो भी चलेगा, मुंह से बोलकर भी चलता है। Contract can be made through by words, oral और रिटन, इसे बोलते हैं एक्सप्रेस कॉन्ट्रैक्ट। रिपीट करो सर, रिपीट करो। ऐसा कोई रिक्वायरमेंट लॉ ने नहीं लिखा, इसका मतलब ये है कि कॉन्ट्रैक्ट हमेशा लिखकर ही होगा, स्टैंप ही होनी चाहिए, साइन होनी चाहिए। नो, वो बोलकर, मुंह से बोलकर लिखकर भी हो सकता है, दोनों तरीके से। लेकिन अब लिखता हूं इसकी, इस पर्टिकुलर पॉइंट के काम की बात की what is the meaning of legal formality here. तो लिखना बेटा, कह रहा है सर बट, लेकिन, किंतु, परंतु, बट if, यहां लिखना if it is, if it is the statutory requirement, word लिख रहा हूं स्टैट्यूटरी, वर्ड सुनना, स्टैट्यूटरी रिक्वायरमेंट, स्टैट्यूटरी वर्ड बना स्टैट्यूट से, जिसका मतलब है एक्ट को बोलते हैं। It is statutory requirement, क्या requirement? To be, to be signed, की सिग्नेचर होने चाहिए, टू बी स्टैम्प, उस पर स्टैम्प होनी चाहिए, टू बी रजिस्टर्ड, उसका रजिस्टर होना जरूरी है, या उसका राइटिंग होने में मैंडेटरी। अगर किसी एक्ट की रिक्वायरमेंट है, एक तरफ कह रहा था नहीं है तो भी चलेगा, सेकंड तरफ कह रहा है भैया ना, अगर स्टैट्यूट की रिक्वायरमेंट है सिग्नेचर, स्टैंपिंग, रजिस्ट्रेशन, रिटर्न, तो उस केस में तुम बताओ क्या होगा फिर? तो क्या चलेगा क्या बिना राइटिंग के, बिना स्टैंप के, बिना साइन के? अगर रिक्वायरमेंट है तो नहीं चलेगा, मतलब वो कॉन्ट्रैक्ट वैलिड कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनेगा। इसका मतलब क्या हुआ बेटा? इसका मतलब इस बात को लिख सकता हूं सर, then, तो क्या होना चाहिए? Then the contract या अग्रीमेंट क्या होना चाहिए? Must be in the same manner, must be in the same manner. अगर रिक्वायरमेंट है तो बेटे रिक्वायरमेंट को फुलफिल करना मैंडेटरी है। इसके लिए एक छोटू सा प्यारा सा एग्जांपल भी लिख लिया जाए ताकि क्लैरिटी रहे। एग्जांपल के लिए sale and purchase of land, building. अब बताओ क्या ये बोलकर करोगे कॉन्ट्रैक्ट कि तेरी आज से बिल्डिंग तेरी हुई दो करोड़ की, लिखेंगे नहीं लेकिन है नहीं, रिक्वायरमेंट है। तो लोग कहता है भैया कॉन्ट्रैक्ट को वैलिड बनाना है तो उसकी लास्ट रिक्वायरमेंट है लीगल फॉर्मेलिटी। चेक कर लो कि क्या जो कॉन्ट्रैक्ट तुम कर रहे हो क्या वहां पर कोई लीगल रिक्वायरमेंट है भी या नहीं। अगर है तो भैया फिर जनरल लॉ नहीं चलेगा, ये वाला फॉलो किया जाएगा। बोलो क्लियर हुआ, समझ में आया, डन है? आओ दिखा देता हूं बुक वाला पार्ट भी, हमें तो क्लियर है सर, फिर भी दिखा दो आपकी इच्छा है तो। हाँ क्यों नहीं, अरे तुम, तुम्हारे लिए जान हाजिर, क्या बात करते हो तुम लोग, है ना। लो भैया आते हैं नेक्स्ट, तो वर्ड आया हमारे पास ये वाला, पहला रीडिंग कर लो, possible to perform, capability of being perform होनी चाहिए, फुलफिल को बोलता है परफॉर्म, अदरवाइज कॉन्ट्रैक्ट वैलिड नहीं बन पाएगा, not a valid contract. तो रिक्वायरमेंट है पॉसिबिलिटीज की, इम्पॉसिबिलिटी परफॉर्मेंस कॉन्ट्रैक्ट को करता है, वॉइड कर देता है, ये हम लिख चुके हैं। नेक्स्ट पे आया लीगल फॉर्मेलिटीज। सर कुछ केसेस में लॉ रिक्वायरमेंट करता है कि राइटिंग में होना चाहिए, रजिस्टर्ड होना चाहिए, अटेस्ट होना चाहिए, तो वो होना चाहिए, अदरवाइज वो एनफोर्स नहीं होगा, मतलब वो क्या रहेगा, वो वॉइड बन जाएगा, वो वैलिड नहीं बन पाएगा। And this is your part, यही तो कह रहा है हम, यही तो लिखा हम लोगों ने बेटा, remember, and this is your part. Certain हम पढ़ चुके हैं हमारे पास में, हमने पहले लिख लिया था इस पार्ट को, बस खाली इतना फर्क है। सर्टेन मतलब terms and condition, that means price और object must be certain, not vague, मतलब हिडन नहीं होने चाहिए या अनसर्टेन नहीं होने चाहिए, ठीक है। अदरवाइज कोई भी लीगल एक्शन नहीं लेने का राइट नहीं होगा, मतलब कॉन्ट्रैक्ट वैलिड नहीं बनेगा, not valid. और I can use the word यहां पर सिंपली वॉइड रहेगा, वो वो अलाउड ही नहीं है। समझ में आ गया? And this is your part, यही था आपके पास आपका बेटा आपका essential elements of valid contract. अगर फिर भी कोई डाउट किसी को रह जाए इस टॉपिक के अंदर तो वो डायरेक्टली मुझे मैसेज करेगा अपने डाउट्स, अपने डाउट टाइम पीरियड के ऊपर। तो I think समझ में अच्छे से आया होगा। फिर भी कोई शंका, अरे मैं हूं ना यार, टेंशन कर लेने का। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, और नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे अपना नेक्स्ट टॉपिक, नेक्स्ट टॉपिक प्यारा टॉपिक है, हम वो पढ़ने वाले हैं। नाम अभी नहीं बताएंगे, कौन सा बता देता हूँ, टाइप ऑफ कॉन्ट्रैक्ट पढ़ने वाले हैं। तो उसके बाद हमारा ये पूरा पार्ट खत्म हो जाएगा, चैप्टर वाला पार्ट, फिर नेक्स्ट चैप्टर चालू करेंगे, है ना, प्यारा वाला, है ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, अभी के लिए बाय बाय। गाना गा के जाओ, कौन सा गाना? बाय बाय और टाटा, सी you again, कल फिर मिलेंगे तेरे मेरे नैन। बाय बाय बेटा, सी यू.
हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? मैं C A C M A Santosh Kumar. मैंने और मेरी टीम ने डिसाइड किया कि जो क्वालिटी एजुकेशन मैं और मेरी टीम एक पर्टिकुलर एरिया में प्रोवाइड कर रहे हैं उसको पूरे देश में क्यों ना फैलाया जाए at the reasonable cost under the brand name of C O C education private limited. मेरे बच्चों, इस सक्सेस को हमने पाया। कॉमर्स के स्टूडेंट्स किसी भी कोर्स के हो, वो पूरे ऑल ओवर इंडिया में बैठ के हमारे कोर्सेज से बेनिफिट ले रहे हैं या ले चुके हैं। हमें जो दूसरों से अलग करता है वो है हमारा डेली डाउट सेशन। हमारा जो एकेडमिक इंस्ट्रक्टर टीम है, आपके कॉन्टिन्यूस आपके ग्रोथ पे वो नज़र बनाए रखता है और आपको कॉन्टिन्यूस बेसिस पे मोटिवेट करना आपको स्टडी के लिए। मेरे बच्चों, कुछ रिव्यूज पूरे ऑल ओवर इंडिया से आए हैं, मैं चाहता हूं कि वो आपसे शेयर करूं।
Hey there, this is Komal Mishra of class eleven.
I am Rishabh Preparing for C A Foundation.
Hello, my name is Vanshika and I'm doing C A Intermediate.
Ayaz from Bihar, student of C O C since class eleventh and now in foundation.
I have purchased my C M A Intermediate classes from C O C Education.
Hi everybody, this is Rahul. I am currently pursuing the C M A Finals.
मैंने YouTube पर पहली बार संतोष सर का क्लास देखा, उनके पढ़ाने का तरीका मुझे बहुत ही पसंद आया।
Very thankful to Santosh sir. He is really a very nice teacher.
अगर मैं संतोष सर के टीचिंग स्टाइल के बारे में बात करूँ तो आपको महसूस ही नहीं होगा कि आप वीडियो क्लासेस में बैठे हो, आप लाइव क्लासेस में बैठे हो।
Santosh sir has cleared all my doubts and he gives a very तगड़ा concept over accountancy.
Thanks to C O C, my concepts are pretty clear, my doubts get clear right away, and I'm even able to score a good mark.
इसलिए मैं संतोष सर का दिल से thank you so much कहना चाहता
हूँ। ये आप भी हमारे साथ ज्वाइन करें और सक्सेस के पाथ पे आप भी हमारे साथ अपने सपनों को पूरा करें। Thank you, thank you बच्चों।